मैं बताने के लिए आया हूँ जो हृदय रोगों के लिए बहुत ही अच्छी दवाई है, श्रेष्ठ रसायन है हृदय रोगों के लिए। तो हृदय जो है वो ये महामर्म है, आप लोगों को पता है, और ये सिरा मर्म भी है। तो हृदय को ना ताकत मिलना बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारा जो हृदय रहता है वो पूरा शरीर में ब्लड सर्कुलेशन करता है। हार्ट में पंपिंग ऑर्गन जो है वह हृदय ही है। अशुद्ध रक्त को लेता है और जो खराब रक्त रहता है उसको उसको ना प्यूरिफाई करने के लिए लंग्स में भेजता है और किडनीज में भी विक्षेपित करता है। तो किडनीज भी फिल्टर करती है ब्लड को और लंग्स भी अपने अशुद्ध रक्त को प्यूरिफाई करके फिर भेजते हैं। तो इसीलिए ना ये जो हृदय है ये बहुत ही महान जो एक मर्म है हमारे शरीर में, एक ऐसा अवयव है हृदय जिसका ना रक्षा करना बहुत जरूरी है। तो हृदय की बहुत सारी व्याधियां ऐसी हो जाती है जिसमें हृदय जो रहता है वो अच्छे से काम नहीं कर पाता। तो हम लोग के जो आचार्य हैं, श्रेष्ठ चिकित्सक जो थे पहले के जमाने के, उन लोगों ने प्रभाकर वटी नाम का दवाई बनाया जो ना हृदय के रोगों को बहुत अच्छे तरह से कवर करता है और बहुत अच्छा हृदय को प्रोटेक्ट करता है। हृदय का कार्डियो टॉनिक है, हृदय के लिए टॉनिक के रूप में काम करता है। तो हम इसको ना विस्तार से देखेंगे तो भैषज्य रत्नावली में हृदय रोगाधिकार में बताया है, उरुस्त उरुग्रह और उरुस्तोयाधिकार में इसका बारे में बहुत अच्छे से बताया है। तो इसमें ऐसा बताया गया, और इसका ना प्रभाकर वटी का कुछ नियम भी है, वह भी जानना बहुत जरूरी है कि प्रभाकर वटी का जब सेवन कर रहे हैं तो हमें किस तरह का खाने पीने का परहेज करना जरूरी है। तो पहले हम लोग श्लोक देखेंगे और उसके बाद में इसका एनालिसिस करेंगे कि प्रभाकर वटी का क्या क्या कंटेंट्स है, घटक द्रव्य क्या है और यह किस तरह से कार्य करता है। तो प्रभाकर वटी के बारे में ऐसा बताया है कि माक्षिकम लोह अभ्रम च तुगाक्षिरी शिलाजतु क्षिप्त्वा खल्वोदरे पश्चात भाव्येत पार्थवारिणा गुंज्वाद्वयमितां कुर्यात् वटिं शाय विशोषितां प्रभाकर वटिं संयम हृद्रोगान निखिलान जयेत। अब इसमें जो घटक द्रव्य है वह उस पर ध्यान देने की जरूरत है। तो स्वर्ण माक्षिक, स्वर्ण माक्षिक आप लोगों को पता है कि सबसे अच्छा उत्कृष्ट रक्त मतलब आरबीसी प्रोडक्शन करता है, नया नया रक्त के जो अणु रहते हैं, रक्ताणु रहते हैं, उनको ये बढ़ाता है और रक्त का प्रसादन करता है, रक्त का वृद्धि करता है। और हृदय जो है यहाँ पर रक्त चाहिए ही चाहिए, अच्छा रस धातु चाहिए, अच्छा रक्त धातु चाहिए। तो यह स्वर्ण माक्षिक रस भी बनाता है और रक्त धातु भी बनाता है, इसलिए स्वर्ण माक्षिक भस्म है। फिर लौह भस्म है, लौह भस्म तो नेचुरल आयरन ही है, तो वह तो रक्ताणुओं को बढ़ाएगा ही। हीमोग्लोबिन, हीम और ग्लोबिन, हीम जो है वो आयरन है और ग्लोबिन जो है वो प्रोटीन है, तो इसलिए लौह भस्म इसमें साक्षात डाला हुआ है, वह भी शुद्ध किया हुआ, एकदम अच्छी तरह से शोधित और मारित जो लौह भस्म है वह डाला हुआ है। फिर है अभ्रक भस्म, तो अभ्रक भस्म जो है वह रक्त धातु में भी अच्छा काम करता है, यकृत और प्लीहा में भी अच्छा काम करता है, रसायन द्रव्य है, फुफ्फुस पे भी अच्छा काम करता है, तो इसलिए अभ्रक भस्म डाल के इसको प्रभाकर वटी को बनाए। फिर है वंशलोचन। वंशलोचन आप लोगों को पता है कि फुफ्फुस के विकारों में जैसे सीतोपलादि चूर्ण में डाला जाता है, फिर उसी तरह से तालिसादि चूर्ण में डाला जाता है। वंशलोचन जो है वह फुफ्फुस के जो अंदर ही अंदर जो लेयर्स रहते हैं, सेल्स रहते हैं, एल्वोलाइज और ब्रोंक्योल्स और पैरेन्काइमल लेयर्स रहते हैं, उन सबको ये ताकत देता है, इसलिए वंशलोचन इसमें डाला हुआ है। फिर उसके बाद है शिलाजीत। शिलाजीत तो रसायन आप लोग को पता ही है कि शिलाजीत जो रहता है वह जो ये ये रहता है, जो वनस्पति रहती है, स्नुही की वनस्पति रहती है, स्नुही के वनस्पति का जो शीर टपकता है पहाड़ों में पिघल कर, सूर्य की किरणों से पिघल कर पहाड़ों में टपकता है और वह जाके पहाड़ों के चट्टानों के बीच में जा जाके वहां पे अटक जाता है और अटकने के बाद उसमें अपने प्रोसेसिंग होता है हजारों साल के बाद, फिर वह शिलाजीत बन जाता है, उसमें ट्रांसफॉर्मेशन होते हैं, स्नुही का शीर से ही बनता है। तो यह जो रहता है शिलाजीत, यह रसायन रहता है, देह और दाढ़र्य बलकर ऐसा बताया जाता है, सभी धातुओं को ताकत दे देता है। और यहाँ पर हम लोग को प्रभाकर वटी में शिलाजीत का प्रयोग कर रहे हैं तो फुफ्फुस को भी ताकत देता है, हृदय को भी ताकत देता है। इस तरह से ये शिलाजीत इसमें डाला हुआ है। इनको सम प्रमाण में ले लेना है। स्वर्ण माक्षिक भस्म हो गया, लौह भस्म हो गया, अभ्रक भस्म हो गया, वंशलोचन हो गया, शिलाजीत हो गया, सम प्रमाण में लेकर अर्जुन की छाल का क्वाथ बनाना है और उसकी भावना देनी है। और भावना सात भावना दीजिए या इक्कीस भावना दीजिए, जितना वो भावना देंगे वो उतना ही मजबूत बन जाएगा। वो दवाई में मजबूत का मतलब है कि वह गुणकारी बन जाएगा। और वह प्रभाकर वटी जो है इसका प्रयोग अगर हम, अगर हम लोग करते हैं तो यह दो दो रत्ती की गोलियां बना देते हैं और फिर इसको बनाने के बाद छाया शुष्क कर लेते हैं। एक मिनट में आप लोगों को ना प्रभाकर वटी मेरे पास है, मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। एक मिनट रुकिए, मेरे पास ना प्रभाकर वटी है, एक मिनट रुकिए। ये देखिए, मैंने आप लोगों के लिए ही प्रभाकर वटी यहाँ निकाल के रखा था। ये ना इतनी अच्छी गोलियां है ना प्रभाकर वटी, हमारे सर के इधर से आई है, आप लोग को शायद दिख रहा होगा प्रभाकर वटी। देखिए ये प्रभाकर वटी है, ये इतनी अच्छी दवाई है, हृदय रोगों में मेरे पेशेंट को इतना फायदा होता है जो कंजेस्टिव हार्ट फेलियर के पेशेंट होते हैं, या हमारे सर के बनाए हुए फार्मेसी का है। मैं मुझे बताने का मतलब यह है कि मैं भी इसका प्रयोग करता हूँ अपने प्रैक्टिस में, 19 ईयर से मैं प्रैक्टिस में इसका प्रयोग कर रहा हूँ, तो इसका फायदा बहुत अच्छा होता है। अगर ना कोई पेशेंट जो रहते हैं जैसे आयास श्वास के रहते हैं, मतलब क्या होता है कि उनका ना सांस फूल रहा है, सांस फूल रहा है और ना चलते चलते ही बहुत ज्यादा ऐसे आयास श्वास हो रहा है, श्वास कृच्छता हो रही है। इसका कारण ये हो सकता है या तो मोटापा हो सकता है या पांडु रोग हो सकता है, मतलब खून की कमी हो सकती है, या थोड़ा भी अगर वो चलते हैं या सीढ़ियां चढ़ते हैं तो सांस फूलने लगता है। या आपके पास भी पेशेंट आते होंगे, या तो जराजन्य भी हो सकता है या युवावस्था में भी हो सकता है। तो वो और उन सारी कंडीशन में हृदय पे बहुत ज्यादा जोर पड़ता है, तो ये प्रभाकर वटी फुफ्फुस को भी ताकत देता है और जो आयासन श्वास लग रहा है उस पर भी अच्छा फायदा करता है। पांडु जन्य जो आयासन श्वास है उसमें भी बहुत अच्छा फायदा करता है। इसलिए प्रभाकर वटी का मैं प्रयोग करता हूँ, मतलब मुझे तो बहुत अच्छा रिजल्ट आता है।
तो यह ना छाया में सुखा लेना है, यह संपूर्ण तरह के हृदय रोगों में बहुत अच्छा फायदा करता है। और ऐसा बता रहे हैं कि अगर किडनी फेलियर है, मतलब वृक्क विकार है और हृदय विकार भी हैं, दोनों विकार हैं, तो उसमें भी इसका प्रयोग करते हैं। यह रसकल्प नहीं है, मतलब इसमें पारा और गंधक नहीं है, इसमें जो भी द्रव्य स्वर्ण माक्षिक भस्म, वो किडनी के लिए भी अच्छा रहता है, हार्ट के लिए भी अच्छा रहता है, फुफ्फुस के लिए भी अच्छा रहता है। फिर उसके बाद में लौह भस्म है, वो भी अच्छा रहता है, अभ्रक भस्म, वंशलोचन और शिलाजीत, ये सब अच्छा रहता है। और अर्जुन का छाल का क्वाथ है, वो भी अच्छा रहता है। तो प्रभाकर वटी जो रहता है, कोई कोई बोलता है दो दो रत्ती की गोलियां बनाए, two fifty M G M, two fifty M G M, लेकिन हमारे जो गुरुजी हैं वो क्या बोलते हैं कि one twenty five M G M is sufficient, क्योंकि इतना अच्छा भावना दिया गया है तो वो अच्छा रहता है। तो इसको ऐसा बता रहे हैं कि सुबह शाम एक एक गोली, अगर टू फिफ्टी एम जी एम का है तो एक एक गोली, अगर one twenty five M G M का है एक एक रत्ती का है तो दो दो गोली सुबह शाम बीडी डोज में देना है, व्यानोदान काल में देना है। व्यानो व्यान के काल में देने से क्या होगा, हृदय को ताकत आएगा। उदान के काल में देने से क्या होगा कि ये हो जाएगा, मतलब शरीर में बहुत ज्यादा ताकत मिलेगी, हृदय को भी ताकत मिलेगा, फुफ्फुस को भी ताकत मिलेगा। और उदान वायु का जो उरस्थानम उदान से नासा नाभि गला शरीर वाक प्रवृत्ति प्रत्योर्जा बल वर्ण स्मृति क्रिया, मतलब वाक प्रवृत्ति को भी ताकत देगा, बल को शरीर उदानो बलम उच्यते ऐसा बोलते हैं। उदान वायु अच्छा है तो बल रहता है, अगर उदान वायु क्षीण हो गया तो बल नष्ट हो जाता है। तो यह शरीर को बल बढ़ाए रखता है। और बल वर्ण स्मृति क्रिया, स्मृति क्रिया में भी उदान वायु का कार्य रहता है। और प्राण के लिए बताया है, तो प्राण हमें तो ये उदान और व्यान पे ज्यादा काम करना है, इसलिए इसको देते हैं। जब उदान और व्यान ठीक रहेगा तो प्राण वायु भी अच्छा रहेगा, समान भी रहेगा, अपान भी रहेगा। तो इसका मेन काम जो रहता है प्रभाकर वटी का, ये व्यान और उदान पे रहता है। और ऐसा बताया जाता है ग्रंथों में कि उदान का काल क्या रहता है और व्यान का काल क्या रहता है। तो ऐसा बताया जाता है कि सुबह का जो टाइम रहता है आफ्टर मील्स उदान वायु का रहता है, और शाम का जब खाना पच जाता है साढ़े तीन से पांच बजे तक, ऐसा मत है कि उस टाइम पे व्यान का काल रहता है, तो खाना खाने के बाद होना चाहिए। और रात्रि का खाना नहीं खाना चाहिए। जो भी हार्ट के पेशेंट है ना या हृदय दुर्बलता है, उनको रात्रि का खाना नहीं खाना चाहिए, सूर्यास्त के पहले खा लेना चाहिए, या फिर एक काली ही खाना खाना चाहिए, मतलब चौबीस घंटे में एक बार ही खाना खाना चाहिए। और चालीस साल के बाद तो स्वस्थ रहना है, एक बार ही खाना खाएं। जो लोग मेहनत करते हैं बहुत ज्यादा, उनका फिजिकल वर्क मेंटल वर्क है, वो लोग दो बार खा सकते हैं। लेकिन अगर स्वस्थ रहना है और फिजिकल वर्क नहीं है तो एक बार ही खाना खाइए, और बाकी टाइम आप दूध ले लीजिए, सूप ले लीजिए, जूस ले लीजिए, लिक्विड से पेट भर लीजिए, लेकिन कोशिश करिए कि एक ही बार खाना है। तो प्रभाकर वटी का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है और इसका अनुपान है क्या है, तो अनुपान में गाय का दूध बताया है, अर्जुन के छाल का क्वाथ बताया है, आंवला का चूर्ण जो है डेढ़ माशा और मिश्री का चूर्ण डेढ़ माशा, उसके साथ में प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर प्रभाकर वटी का यह उपयोग बताया जाता है कि सब, सभी तरह के हृदय रोगों में इसका प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। फुफ्फुस जन्य जितने भी विकार होते हैं उसमें भी यह प्रभाकर वटी बहुत अच्छा काम करता है। फुफ्फुस को अभ्रक भस्म है, लौह भस्म है, वंशलोचन है, शिलाजीत है, स्वर्ण माक्षिक भस्म है, इससे ना फुफ्फुस को बहुत ज्यादा स्ट्रांग ताकत आ जाती है। अभी पोस्ट कोविड पेशेंट हो जाता है और उसके वजह से न्यूमोनाइटिस हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गया, फिर ब्रोंकोनिमोनिया हो गया, फिर ब्रोंकियल अस्थमा हो गया, बहुत सारा फुफ्फुस पे ही काम हो रहा है और उसका इफेक्ट हार्ट पे भी आ रहा है। जिनको ये कोविड ज़्यादा बढ़ गया और जो लोग घबरा रहे थे उनको हार्ट अटैक से वो ज़्यादा मर गए, या फुफ्फुस फेल मतलब लंग्स फेलियर हो गया, या कभी कभी प्लूरेसी भी हो गया मतलब वहाँ पे, या फिर पेरिकार्डाइटिस हो गया, या ये प्लूराइटिस हो गया, ऐसे बहुत सारे कंडीशन हुए जिसमें फुफ्फुस और लंग ये हार्ट पे ऐसा अटैक हुआ। तो हमें ना कुछ तो ऐसी दवाइयों की योजना करनी चाहिए जो फुफ्फुस को और हृदय को ताकत दे। तो यह प्रभाकर वटी बहुत अच्छा उत्कृष्ट रसायन है, इसका अगर सेवन कराया जाए तो कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, कंटिन्यू भी दिया जा सकता है। चिकित्सा के परामर्श से जो लोग एक्सपर्ट हैं, अपने मन से कोई भी दवाई नहीं देना चाहिए। जो लोग नॉन मेडिकल हैं उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, इसका प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। तो अब इससे कैसे फायदा होता है, क्या क्या फायदा होता है वो देखते हैं। तो हृदय की अनियमित गति है, जैसे मायोकार्डियल इंफार्क्शन है, या उसमें भी हृदय की गति जो रहती है इम्बैलेंस हो जाती है। फिर हार्ट का फिब्रिलेशन होता है, उसमें अच्छा काम करता है। साइनस टैकीकार्डिया है, साइनस ब्रेडिकार्डिया है, फिर एंजाइना पेक्टोरिस का पेन हो रहा है, कॉर पल्मोनल है, फिर सीओपीडी है, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीजेस है, या फिर ऐसे बहुत सारी व्याधियां हैं जो हृदय और फुफ्फुस इन दोनों को उनकी विकृति से हो जाती है। हार्ट में मरमर साउंड आने लगता है, हार्ट में वेंट्रिल वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन होने लगता है, ऑरिकुलर फिब्रिलेशन होने लगता है, और ईसीजी में वो दिखता है। तो एलोपैथी के डॉक्टर्स मेडिसिन तो देते हैं, उसमें कैल्शियम चैनल ब्लॉकर देंगे, बीटा ब्लॉकर्स देंगे, फिर डायूरेटिक्स देंगे, एंजियोटेंसिन वन टू का जो मेडिसिन रहता है वो सब देंगे, एसी इनहिबिटर्स जो बोलते हैं वह सब देंगे, ठीक है, उनका रिसेप्टर्स पे काम कर रहा है। लेकिन एक बार हृदय अगर खराब होने लगा तो उनके पास कोई इलाज नहीं है। आज तो मेरे पास एक पेशेंट आई थी, उनको ना क्या हुआ कि मल वेगावरोध ऐसा हेतु मिला मुझे, बहुत दिनों से वो मल वेगावरोध कर रही हैं, तो उनको रात को लेक्सेटिव लेना पड़ता है, और पहले त्रिफला चूर्ण ले रही थी तो उससे पेट साफ नहीं हो रहा था, बाद में एरंड तेल कंपलसरी आधा आधा लीटर लेना पड़ता है तब उनका पेट साफ होता है। इतना कोष्ठ में ये रुक्षता आ गई है, और उनका पाँच साल से आयुर्वेदिक इलाज चल रहा है। तो मैंने उनका पूछा कि पाँच साल से चलने के बाद भी, और वो ऐसे कंप्लेंट लेके आई थी कि उनको ना पोस्ट कोविड फाइब्रोसिस है और हार्ट का बलून की तरह से फूल गए, कार्डियोमेगाली हो गया। और दूसरा क्या है कि मेडिसिन पाँच साल से खाने से उनको क्या हो गया कि वेट एकदम कम हो गया है, चालीस किलो वजन हो गया है, लेडी पेशेंट है, साठ साल की है। तो मैंने उनका निकाला कि क्या मेडिसिन से हो, हो सकता है ऐसा। तो पता चला कि आरोग्यवर्धिनी वटी पाँच साल से कंटिन्यू खा रही है। पाँच साल से कोई आरोग्यवर्धिनी अगर खाएगा तो बॉडी में इमेजिन करें कितनी ज्यादा रुक, कितना ज्यादा रुक्षता है। और दूसरा वह आयुर्वेदिक इलाज भी कर रही है और दूसरा ये काम कर रही है कि एलोपैथी का भी दवाई खा रही है। तो एलोपैथी के डॉक्टर्स ने तो कह दिया है कि आपको ना हार्ट का प्रॉब्लम है, कार्डियोमेगाली है, बिल्कुल भी घी नहीं खाना। तो आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, पाँच साल से उन्होंने ना तेल खाया है, ना घी खाया है, ना कुछ खाया है, और रुक्षता इतना बॉडी में बढ़ा है। तो मैंने उनको कहा कि अगर आपको मेरा चिकित्सा लेना है तो आप एक तो आयुर्वेदिक दवाई बंद करिए। आयुर्वेदिक दवाई से साइड इफेक्ट हुआ है, लोगों को मालूम नहीं होता, आंख बंद करके आरोग्यवर्धिनी वटी देते रहते हैं, कंटिन्यू देते रहते हैं। आरोग्यवर्धिनी में कुटकी है, नीम है, जो रुक्षता उत्पन्न करता है। आरोग्यवर्धिनी कंटिन्यू देने वाली दवाई नहीं है। आप लोगों से हाथ जोड़ के प्रार्थना है, गलत गलत दवाई मत दीजिए अगर नहीं मालूम है तो। आरोग्यवर्धिनी वटी मत दीजिए सभी को, वो आरोग्य बढ़ाता नहीं है, नुकसान करता है। कोई भी मेडिसिन का ना गलत ज्यादा दिन तक गलत उपयोग मत करिए। तो मैंने उनको सबसे पहले तो आरोग्यवर्धिनी वटी बंद करा दिया पूरा। दूसरा मैंने उनको कहा कि आपको अगर मेरा इलाज करना है तो आपको गाय का घी कंपलसरी खाना है। उन्होंने पूछा कितना, तो मैंने कहा पचास से सौ एम एल दिन भर में गाय का घी खाना है। और दूसरा मैं पूरा आम पाचन को उनको पूरा कॉन्सेप्ट समझाया, मैं आपको आम पाचक करूंगा, तक्र पीने को कहा मैंने उनको। और पोस्ट कोविड जो फाइब्रोसिस है उसके लिए भी घृत की जरूरत है। मैंने जो उनको दवाई दिया वो मैं आप लोगों को कभी डिस्कस करूंगा। और दूसरा बात है कि मैंने कहा कि कोई भी लैक्सेटिव नहीं दूंगा मैं आपको कि आप मेडिसिन खा के फिर पेट साफ हो रहा है, यह चिकित्सा ही गलत है। आपको नेचुरल वे में रोज का रोज पेट साफ होना चाहिए। तो इस तरह से मैंने समझा दिया है और उन्होंने मेरी बात समझ भी ली है, उन्होंने दवाई शुरू कर दिया है। और दूसरा बात, पाँच साल से वो परहेज पाल रही हैं, सोचिए और क्या परहेज में करती हैं, तो मूंग दाल का पानी, चावल का मंड, फिर ये और ये, ये नहीं खाना वो नहीं खाना। किसी ने बोल दिया था कि आप लहसुन अगर खाएंगी, प्याज खाएंगी तो आपको एसिडिटी हो जाएगा, लहसुन प्याज भी नहीं। तो पाँच साल से अगर कोई परहेज पाल रहे हैं तो चौबीस घंटे उनके दिमाग में ये रहता है कि मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ, मुझे परहेज का ही खाना है। आप एक खुद ही सोचिए, इमेजिन करिए, आप लोग श्रेष्ठ चिकित्सक हैं, आप लोग को अगर बोल दिया जाए कि मूंग दाल का रोटी और मूंग दाल और मूंग दाल का मूंग दाल का यूश और रोटी, ऐसे आपको पाँच साल खाना है, तो आप एक दिन खाएंगे, दो दिन खाएंगे, फिर उसके बाद में पचास दिन हो जाएंगे ना, तो आपको खाने का मन नहीं करेगा, क्योंकि सुबह भी वही खाओ, शाम को भी वही खाओ, सुबह भी वही खाओ, शाम को भी। ये परहेज कर करके पेशेंट जो रहते हैं ना, इरिटेट हो जाते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं। ये आयुर्वेद के वैद्यों को समझता ही नहीं है। तो मैंने उनका कहा कि आपका चिकित्सा एक तो ये है कि आपको सब कुछ खाना है। तो वो बोले कि ऐसा कैसे डॉक्टर है, फर्स्ट टाइम ऐसा डॉक्टर मिले कि सब कुछ खाने को बोल रहे हैं। मैंने कहा आपका चिकित्सा ही ये है, जो आपको खाने का मन कर रहा है वो खाइए। वो बोले पचेगा नहीं तो। मैंने कहा मैं हूं ना, मैंने उनको दवाई दिया, आम पाचक वटी वगैरह दिया।
और मैंने कहा कि आप खा के देंगी, खाएँगी, आपका आहार ही आपका मेडिसिन है। तो उनको बहुत अच्छा लगा कि पहली बार किसी डॉक्टर ने कहा कि परहेज बंद कर दो, और उनका चेहरे पे जो खुशी आई ना, तो अभी वो पेशेंट खाएँगी, सब कुछ खाएँगी और देखिए स्वस्थ भी हो जाएँगे। और मैं उनको ना लेके आऊंगा, आप लोगों से बात करवाऊंगा। ज्यादा परहेज भी मत दीजिए कि एक तो परहेज और दवाई, मतलब एडिक्शन ऑफ परहेज, मतलब एडिक्शन मत करवाइए पेशेंट को। और दूसरा है कि इतना भी परहेज मत दीजिए जो आप खुद नहीं कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। और दूसरा है कि स्वस्थ व्यक्ति को भी इतना परहेज मत दीजिए। आप लोग को ना युक्ति से हर समय चिकित्सा बदलते भी आना चाहिए। यहाँ पुणे में एक वैद्य थे, वह क्या बोलते थे कि आ, कोई भी पेशेंट आता था ना, तो वो बोलते थे कि आप सब कुछ खाओ पियो। तो लोग बोलते थे कि ये पहला डॉक्टर है, ऐसा पागल डॉक्टर है, आयुर्वेद में तो पहले परहेज होता है बाद में दवाई होता है। तो बोलते थे कि मैं उसको बैलेंस करूंगा ना, आप लोग कुछ भी खाओ। तो उनके पास जो भी रोगी जाते थे ना, सब कुछ खाते थे और इतना खुश रहते थे, वो डॉक्टर भी खुश और पेशेंट भी खुश, और ठीक भी हो जाते थे जल्दी। परहेज ओ अति सर्वत्र वर्जित, मतलब ये उद्देश्य ये है कि अति नहीं करना चाहिए और अति सर्वत्र वर्जित। अब वो परहेज का हमें ना यहाँ पे असात्मेंद्रिय संयोग ये बताया है चरक ने कि हीन योग नहीं होना चाहिए, रसना इंद्रिय का हीन योग नहीं होना चाहिए। अतियोग मत करिए लेकिन हीन योग भी मत करिए, मिथ्या योग भी मत करिए। अब इतना पांच साल से परहेज पाल रहे हैं तो हृदय में मन रहता है, साधक पित्त रहता है, तो उनका ना इतना ज्यादा इतना ज्यादा दिमाग पे प्रेशर पड़ा है कि अगर कुछ खा लिया तो ये हो जाएगा, वो खा लिया तो ये हो जाएगा, इतना मत परहेज बोलिए। तो इसलिए मैंने कहा कि आपको जो खाना है खाइए। तो फिर उनके हस्बैंड ने कहा कि आ, आप तो उल्टा ही है, उल्टा ही सब बोल रहे हैं, आयुर्वेद के डॉक्टर हैं कि नहीं। मैंने कहा कि मैं उल्टा नहीं बोल रहा हूँ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि जाके और पूरा एकदम चाट मसाला और गरम गरम मसाले खाइए, दही खाइए। मैंने कहा कि नॉर्मल खाइए, जो लोग नॉर्मल चीज खाते हैं वो खाइए। तो उनको ये बात समझ आ गई और फिर मैं उनको ये प्रभाकर वटी भी दिया हूँ। बाद में एक महीने के बाद मैं उनको बस्ती दूंगा, जो कार्डियोमेगाली जो है, हृदय व्यास हुआ है, मतलब हृदय जो है बलून की तरह से पूरा गुब्बारे की तरह फूल गए, मतलब वायु वहां पे जाके एक्युमुलेट हो गया है। तो उनको ना जब हम बस्ती देंगे, गुद बस्ती देंगे ना, तो वो वायु जो हृदय में गया है तो वह अपने आप धीरे धीरे निकल जाएगा एक महीने में, और हार्ट का जो शेप है वो नॉर्मल हो जाएगा। तो इसके साथ में प्रभाकर वटी देना बहुत जरूरी है, जो कार्डियक मसल्स को ताकत देता है, कार्डियक मसल्स को भी ताकत देता है, यकृत को भी ताकत देता है, फिर फुफ्फुस को भी ताकत देता है। इस तरह से जब करेंगे ना, और दूसरा मैंने जब घी खाने को बोला तो आरोग्यवर्धिनी वटी से जो इतना कोष्ठ में रुक्षता आ गई है, आरोग्यवर्धिनी का साइड इफेक्ट है, इतना रुक्षता आ गई है, तो घी खा खा के उनका पूरा रुक्षता शरीर का कम होगा, तो ऑटोमेटिकली उनका पेट साफ होगा। और आप लोग देखिएगा ऐसा चिकित्सा होना चाहिए कि हमें कब परहेज देना है, कब परहेज नहीं देना है, वह जानना चाहिए। एक मेरे पास एक पेशेंट आई थी, वो हमारे सर के पास जाती थी, तो आमवात की पेशेंट थी, तो सर ने उसको इतना आठ साल ट्रीटमेंट दिया। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आ, आ, किसकी विद्वत्ता पे प्रश्न नहीं निकाल रहा हूँ, मैं पेशेंट पे क्या साइड इफेक्ट होता है वो मैं बता रहा हूँ। मतलब मुझे ऐसा नहीं करना कि मैं गुरु से मैं श्रेष्ठ हूँ, मेरे गुरु मेरे गुरु ही रहेंगे, लेकिन मैं एक चिकित्सा का गलती बता रहा हूँ। तो आठ साल वो आमवात की पेशेंट ने क्या किया, आमवात में तो बोला है कि स्नेह नहीं खाना, ये नहीं खाना, वो नहीं खाना, वो पेशेंट ने आठ साल तक केवल एरंड का बीज को दूध में भिगो के उबाल के उसका पानी पिया, और उसके बाद में लाही जो रहता है, जो खील बोलते हैं, लाहिया, खील को दूध में भिगो के वो खाया। आठ साल वो पेशेंट खाया, और अदरक लहसुन का चटनी चटनी और बाजरा का रोटी, इतना ही बस उनका डाइट था। आठ साल खा खा के खा खा के बॉडी में इतना रुक्षता बढ़ा, आम तो पच गया लेकिन रुक्षता इतना बढ़ा कि पूरा पीठ जो था वो एकदम लकड़ी की तरह अटक गया, पूरा पूरा पीठ जो था वो फोल्ड नहीं होता था। और दूसरा हिप जॉइंट भी लॉक हो गया पूरा, नी जॉइंट भी लॉक हो गया, और थोड़ा भी इधर उधर हिलती थी ना तो उनको पेन होता था, सीवियर पेन होता था, तो स्टेरॉइड डिपेंडेंट रहना पड़ा। आठ आठ पेन किलर चलते थे दिन भर में, फिर इंजेक्शन चलते थे, फिजियोथेरेपी चलती थी। तो जब वो मेरे पास है और आठ साल में इतना डिप्रेशन में गई, इतना डिप्रेशन में गई, तो आ, वो सर से नहीं ठीक हो पा रही थी। तो सर ने उनको निकाल दिया कि आप मत आओ मेरे क्लिनिक में, क्योंकि आपकी वजह से दूसरे मेरे पेशेंट कट रहे हैं। वो थोड़ा बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी सर ने बोला होगा, कोई बात नहीं। तो उन, उन्होंने कहा कि मैं आत्महत्या कर लूंगी। फिर मेरा नाम सुना, क्योंकि मेरे एरिया में रहती थी, मेरे पास आई, तो मैंने उनको पहला चिकित्सा यही बोला कि आपको सब कुछ खाना है, कोई परहेज नहीं पालना, mutton soup, chicken soup, mutton chicken सब खाइए, और बाकी मैं मेडिसिन से कवर करूंगा। फिर मैंने उनको अपना आम पाचक वटी, आरोग्यवर्धिनी, आम बात के सारी चिकित्सा दिया और बस्ती दिया, तेल का बस्ती दे दे के दे दे के दे दे के तीन महीना में मैंने उनका पूरा फ्लेक्सिबिलिटी ला दिया और वो पूरा ठीक हो गया। और, और 2005 से आज तक वो चल रही हैं। मेन उद्देश्य यह है कि परहेज भी अति नहीं करना चाहिए, इंद्रियां जो है ना उसका हमें हीन योग नहीं करना है, हमें सम्यक योग रखना है हर चीज का। तो चिकित्सा को बदलते भी आना चाहिए। ग्रंथों में बताया है कि हाँ ठीक है, आम बात में आम का पचन होना चाहिए, लेकिन आठ साल आप आम पचन करेंगे तो फिर वायु का प्रकोप नहीं होगा क्या? इतना ज्यादा परहेज बोलेंगे, आठ साल कोई परहेज करता है क्या? इसलिए आप लोग ध्यान रखिए कि हमें पेशेंट को कम टाइम में ठीक करना है और चिकित्सा बदलते भी आना चाहिए। अपतर्पण इतना ज्यादा नहीं हो जाए कि वो पेशेंट और कृश हो जाए और बीमार हो जाए। हमें जहां संतर्पण की जरूरत है संतर्पण करिए, जहां स्नेहन की जरूरत है स्नेहन करिए, जहां अपतर्पण की जरूरत है अपतर्पण करिए। चिकित्सा को बदलते आना चाहिए, तभी हमारा चिकित्सा सफल होता है। तो यहाँ पर यह जो प्रभाकर वटी है यह हृदय की अनियमित गति को अच्छा करता है। हृदय में जो धड़कन हो रही है वह अगर गल, गलत हो रही है, कभी कभी क्या होता है कि साउंड जो रहते हैं वह गायब हो जाते हैं हार्ट बीट में, तो उसको ठीक करता है यह। फिर थोड़े ही परिश्रम से श्वास फूलता है, जिसको श्वास कृच्छता बोलते हैं या आयशन श्वास बोलते हैं, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करते हैं, क्योंकि हृदय का, हृदय को ताकत दे देती है। हृदय को ताकत आ जाती है तो क्या होता है कि हृदय का गति अच्छा हो जाता है। हृदय का गति अच्छा होगा तो ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, ब्लड सर्कुलेशन होगा तो फुफ्फुस को भी अच्छा मिलेगा, तो श्वास कृच्छता नहीं होगी। ये इतना अच्छा लॉजिक है ना, एकदम एक ऑर्गन दूसरे ऑर्गन पे डिपेंडेंट है। एक ऑर्गन को आपने ताकत दिया तो उसका इफेक्ट किडनीज पे भी होगा, लीवर पे भी होगा, फुफ्फुस पे भी होगा, इसीलिए इसका फायदा होता है। फिर रक्ताल्पता रहती है, खून की कमी है, पांडु रोग है, अनीमिया का कंडीशन है, तो यहाँ अभ्रक भस्म है, फिर लौह भस्म है, स्वर्ण माक्षिक भस्म है, शिलाजीत है, तो यह रक्ताल्पता में बहुत अच्छा फायदा होता है। आप प्रभाकर वटी को एनीमिक पेशेंट को देके देखिए तो पेशेंट को इतना अच्छा फायदा होता है, मतलब अगर हीमोग्लोबिन आठ है तो यह लेने से एक महीने में बारह तेरह तक हीमोग्लोबिन चला जाता है। दूसरा क्या होता है कि पांडु रोग की वजह से अगर सांस फूल रहा है वह ठीक हो जाता है, पांडु रोग की वजह से शोथ है वह ठीक हो जाता है, हृदय की गति अच्छी हो जाती है, और पूरा बॉडी में जो अक्षिकूट शोथ ऐसे आता है पांडु रोग में वह ठीक हो जाता है। तो इसीलिए ना प्रभाकर वटी का बहुत अच्छा यह रसायन द्रव्य है, बहुत अच्छा फायदा होता है। इसी तरह से कामला रोग में बहुत अच्छा काम करता है, जिसमें कामला रोग में पित्त का सिक्रीशन अच्छे से नहीं हो रहा होता है, पित्त जो रहता है वो रुका हुआ रहता है, या फिर पचन क्रिया अच्छे से नहीं हो पाती है, और पित्तवर्धक आहार भी सेवन करने से कामला रोग होता है। आप लोग को सबको पता है जॉन्डिस, हेमोलाइटिक जॉन्डिस या फिर ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस, ऐसा आप लोग को पता है। आयुर्वेद में बहुपित्त कामला, रुदपत कामला ऐसा बताया है। रुदपत कामला में कफ के वजह से सेंट्रल बिलियरी, बिलियरी डक्ट जो है वह ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है और उसके वजह से पित्त जो है वह नहीं निकल पाता और तिल पिष्ट निभ मल प्रवृत्ति होती है। पूरा शरीर में तो पीलिया हुआ ही है, लेकिन मल प्रवृत्ति तिल की तरह होती है, तिल के जो ये रहता है ना उस तरह से होती है, व्हाइट कलर का होता है। तो उसमें ना ऑब्स्ट्रक्शन को निकालना है तो कफ का चिकित्सा करके, मतलब त्रिभुवन कीर्ति, श्वास कुठार, ऐसे जो कफ का त्रिकटु, पंचकोल ऐसे द्रव्य देके फिर पित्त को शाखागत जो है काम, शाखागत दोष जो है कामला रोग में उसको कोष्ठगत लाना है। फिर मल प्रवृत्ति पीला होने लगता है जब हमने अवरोध निकाल दिया, फिर कामला की चिकित्सा करते हैं तो कामला ही तो विरेच नहीं, ऐसा बताया। और कामला रोग में खून की भी कमी होती है, कामला रोग में हृदय पे भी असर होता है, तो प्रभाकर वटी रसायन के रूप में देना है, ये मेन ड्रग ऑफ चॉइस नहीं है। कामला रोग में तो आरोग्यवर्धिनी ही मेन ड्रग ऑफ चॉइस है, कुटकी ही है, रस पाचक, रक्त पाचक, ताम्र भस्म, यही सब है। लेकिन बाद में हृदय को ताकत देना, उसके लिए प्रभाकर वटी का प्रयोग होता है। फिर हलीमक व्याधि होता है, पांडु रोगी अगर बहुत ज्यादा पित्तवर्धक आहार विहार का सेवन कर रहा है तो उसका शरीर ना हलीमक में कन्वर्ट हो जाता है, पांडु रोग से हलीमक में जाता है, जिसमें शरीर जो रहता है वह हरे रंग का हो जाता है। तो उसमें भी ये क्रॉनिक क्रॉनिसिटी बढ़ जाती है, उसमें भी यकृत का कार्य अच्छा होना चाहिए, रक्त का प्रसादन होना चाहिए, रस धातु अच्छा बनना चाहिए, हृदय को ताकत मिलनी चाहिए। उसमें भी प्रभाकर वटी का प्रयोग अगर हम लोग ने अर्जुन घृत के साथ कर दिया, महातिक्त घृत के साथ, गुगुल तिक्त घृत, वहां पे स्नेह की जरूरत रहती है, उसके साथ कर दिया और दोषों को शुद्ध करते गए, मृदु विरेचन दे दे के हमने दोषों को शुद्ध किया। और हलीमक के लिए प्रभाकर वटी, आरोग्यवर्धिनी वटी, सूतशेखर रस, प्रवाल पंचामृत, कामदुधा, इसमें से कोई भी एक ड्रग लेके और हमने दिया तो वो पेशेंट हलीमक से जल्दी से जल्दी निकल के ठीक हो जाता है। उसी तरह से अगर शोथजन्य अगर हृदय रोग है, मतलब पूरा बॉडी में स्वेलिंग आए और वो जो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है वो अच्छे से नहीं निकल पा रहा है, किडनी जो है वो फिल्टर नहीं कर पा रही है, सारकिट विभजन अच्छे से नहीं हो रहा और पूरे शरीर में मूत्र से क्लेद वाहनम, क्लेद इतनी ज्यादा हो गई है कि मूत्र के रूप में नहीं निकल पा रही है, स्वेद के रूप में नहीं निकल पा रहा है क्लेद, और शरीर में संचय हो रहा है और पूरा स्किन के नीचे जमा हो गया है, उसको शोथ रोग कहते हैं। और शोथ रोग हो गया है उसकी वजह से हृदय पे ये हो रहा है, बहुत ज्यादा प्रेशर पड़ रहा होता है, उस सब में भी प्रभाकर वटी का प्रयोग करते हैं। तो यह क्या करते हैं, मूत्र प्रवृत्ति अच्छा कर देती है। मूत्र प्रवृत्ति कैसे अच्छा करती है, तो लौह भस्म है, फिर वंशलोचन है, शिलाजीत है, स्वर्णमाक्षिक है, यह किडनीज को ताकत दे देती है। और लौह भस्म में वो पित्त का सिक्रीशन अच्छा से करवाने लगती है, मतलब यकृत को उत्तेजना करेगी तो पाचक पित्त का स्त्राव अच्छा से होगा, पाचक पित्त का स्त्राव अच्छा होगा तो सारकिट विभजन अच्छा होगा, सारकिट विभजन अच्छा होगा तो उसका यह परिणाम होगा कि भूख अच्छी लगने लगेगी और शोथ की संप्राप्ति भंग हो जाएगी। इसलिए शोथजन्य जो हृदय रोग है उसमें प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से हंड्रेड परसेंट फायदा होता है। इसी तरह से यकृत और यकृत और प्लीहा वृद्धि जन्य जो हृदय रोग है, मतलब अगर हिपेटोमेगाली है, स्प्लीनोमेगाली है, हार्ट जो है वह एक अवयव से दूसरे अवयव जुड़े हैं। जैसे कि हम लोग ऐसे देखेंगे, आयुष दर्पण जो है वह उसके फाउंडर मेंबर कौन है, फाउंडर कौन है, तो फाउंडर है नवीन जोशी सर, वह हमारा प्रोग्राम को संचालित करते हैं, मतलब वो शुरू करते हैं, फिर उसके बाद में मैं पढ़ाता हूँ, फिर आप लोग सुनते हैं, पढ़ते हैं, मतलब एक दूसरे से कोऑर्डिनेट करके एक दूसरे से सबको जुड़ा हुआ है। इसी तरह से हृदय, किडनीज, लीवर, स्प्लीन, ये सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। एक जगह डिफेक्ट आए तो उसका इफेक्ट दूसरे जगह आता है। यकृत और प्लीहा की अगर वृद्धि हुई है, हेपेटोमेगाली, स्प्लीनोमेगाली है, उसका इफेक्ट हृदय पे आता है, किडनीज पे आता है। तो यह क्या करता है कि हृदय का पंपिंग एक्शन अच्छा कर देता है। और इसमें जो घटक द्रव्य हैं, लौह भस्म, स्वर्ण माक्षिक, वंशलोचन, शिलाजीत, यह सब क्या करते हैं कि यकृत का कार्य अच्छा करते हैं। यकृत में जो संप्राप्ति हुई है, शोथ हो गया है, वह पूरा जो वहां पे विकृति आ गई, डिटॉक्सिफिकेशन करता है अभ्रक भस्म, डिटॉक्सिफिकेशन करता है तो यकृत का जो वृद्धि है वह ठीक कर देता है, वो भी अपने प्रभाव से ठीक करता है। तो इसलिए यकृत प्लीहा वृद्धि जन्य जो हृदय रोग है उसमें बहुत अच्छा फायदा करता है। फिर पार्श्व में शूल हो रहा है, अगर फुफ्फुस में कोई ऐसी शोथ की संप्राप्ति है, फुफ्फुस का काम अच्छा से नहीं हो रहा है, तो क्या होता है कि पार्श्व में शूल होने लगता है, वायु का प्रकोप होने की वजह से रिब्स में पेन होने लगते हैं, आगे और पीछे बहुत ज्यादा शूल होने लगता है।
तो इसमें जो द्रव्य डाले हैं यह क्या करते हैं, यकृत और प्लीहा का कार्य अच्छा कर देते हैं, पाचक पित्त का स्राव अच्छा करते हैं, सारकिट विभजन अच्छे से होता है, पेट साफ होने लगता है। तो जब पेट साफ होगा और खाना पचने लगेगा तो क्या होगा, मधुर अवस्था पाक अच्छे से होगा, अम्ल अवस्था पाक अच्छे से होगा, फिर कटु अवस्था पाक अच्छे से होगा, मल प्रवृत्ति अच्छे से होगी। मल प्रवृत्ति होगी तो वायु जो विकृत होकर प्रतिलोम गति से ऊपर जा रही थी वह अनुलोमित हो जाएगी, तो पार्श्वशूल ठीक हो जाएगा। हृदशूल है तो व्यान वायु विकृत होने की वजह से हृदशूल हो रहा है, मायोकार्डियल इन्फेक्शन हो रहा है, एंजाइना पेक्टोरिस हो रहा है, उसमें भी व्यान वायु विकृत हुआ है, व्यान वायु बढ़ा हुआ है, चल गुण से बढ़ा हुआ है, रुक्ष गुण से बढ़ा हुआ है, और वहां पे बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंसेस आए हैं, तो वहां पर भी वायु का अनुलोमन होना जरूरी है। वायु अनुलोमित कब होगा, जब पचन क्रिया अच्छी होगी। तो यह यकृत को अच्छा करता है, प्लीहा को अच्छा करता है, पचन क्रिया को अच्छा करता है, हृदय को बल देता है। हृदय में जो वायु एक्युमुलेट हो गया है, हृदय के मसल्स इतने स्ट्रांग हो जाते हैं, पंपिंग एक्शन जब होता है तो जो वायु इकट्ठा हुआ है, एयर मॉलिक्यूल्स बलून की तरफ फैला रहे हैं और वो वॉल्स पे ताकत दे रहे हैं। हृदय के जो वॉल्स हैं, मतलब हृदय जिससे बना हुआ है कार्डियक मसल से, उन पे उनके जो वॉल्स है उस पे ताकत दे रहा है, तो वह क्या करता है कि वायु को फोर्सफुली ब्लड सर्कुलेशन के साथ ही निकाल देता है। जब वायु निकल गया तो हृदशूल ठीक हो जाता है। इसी तरह मतलब फुफ्फुस को और अगर हृदय को ताकत मिल गया तो हृदशूल का कंडीशन ही ठीक हो जाता है। फुफ्फुस को ताकत मिलेगा तो अच्छा सा प्योर प्योर जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो हृदय को मिलने लगेगा, हृदय को मिलेगा तो वह हृदय और मजबूत हो जाएगा। तो ये फुफ्फुस को भी ताकत दे रहा है, हृदय को भी ताकत दे रहा है, इसलिए हृदशूल में काम करता है। प्रमेह में क्या होता है, प्रमेह में भी अच्छा काम करता है प्रभाकर वटी। प्रमेह में क्या होता है, आविल मूत्रता, बहुमूत्रता, शरीर में बहुत ज्यादा क्लेद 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 जमा हो जाता है, धात्वग्नि मंद रहता है, तो यह क्या करता है, क्लेद को निकालता है। किडनी से फिल्टरेशन अच्छा होने लगता है, सारकिट विभजन अच्छे से होने लगता है, मूत्र प्रवृत्ति अच्छे से होने लगती है, मल प्रवृत्ति अच्छे से होने लगती है। तो इसका फायदा ये होता है कि हृदय पे जो लोड आया है वह कम हो जाता है। हृदय पे लोड आया है तो वह कम हो गया तो हृदय अच्छा पंप करेगा, हृदय पंप करेगा तो प्रमेह की संप्राप्ति को ठीक कर देगा। मतलब एक ऑर्गन दूसरे ऑर्गन से जुड़ा हुआ रहता है। तो इसलिए प्रभाकर वटी किडनीज पे भी काम कर रहा है, प्रभाकर वटी हार्ट पे भी काम कर रहा है, लीवर पे भी, स्प्लीन पे भी, फुफ्फुस पे भी, सभी जगह काम करता है। उसी तरह से श्वास कास व्याधि जो है, अभ्रक भस्म है, वंशलोचन है, तो श्वास कास में अच्छा काम ही करेगा। तो इसलिए श्वास कास में व्याधि में बहुत अच्छा काम करता है, बल वीर्य की वृद्धि कर देता है। यह एकदम उत्तम पुष्टिकारक है, श्रेष्ठ रसायन है, ऐसा बताया। तो इसका मेन कार्य है हृदय को बल देना, उदान वायु को प्राकृत करना। उदानो बलम उच्यते, उदान जो है वो बल को बढ़ाता है, तो उदान और व्यान उनको ताकत दे देता है, उनका कार्य अच्छा कर देता है, उदान वायु को और व्यान वायु को। तो इससे हृदय को बल मिलता है, फिर पेशेंट ठीक हो जाते हैं। उसी तरह से हृदय की दुर्बलता अगर रही, जैसे कि लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, उसमें हृदय में वेंट्रिकल जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसमें सूजन आई रहती है, वह हार्ट हाइपरट्रॉफी रहती है, तो लेफ्ट वेंट्रिकल का शेप बढ़ जाता है, बलून की तरह एक साइड से वह बढ़ जाता है, तो पैरों में स्वेलिंग आ जाती है।
हार्ट जो रहता है अच्छे से पंप नहीं कर पाता, तो मांसपेशियां जो रहती है, वातवाही नाड़ियां जो रहती है वो अच्छे से काम नहीं कर पाती है। तो प्रभाकर वटी का प्रयोग आप लोग करिए तीन से नौ महीना तक, मिनिमम तीन महीना मैक्सिमम नौ महीना तक प्रभाकर वटी का प्रयोग करिए तो हृदय को ताकत मिल जाएगा। हृदय को ताकत मिलेगा तो ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, स्वेलिंग भी ठीक हो जाएगा, तो हृदय को ताकत दे देता है। और इससे क्या होता है कि आ, आ, चेहरे पे भी रौनक आ जाती है। जब हृदय का कार्य अच्छा होगा, ब्लड सर्कुलेशन होगा, तो जो सूजन वगैरह आई है वह ठीक हो जाता है। आंखें अगर लाल रह रही थी पहले, तो प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने से आंखों का लालीपन ठीक हो जाता है। मस्तिष्क में जो भ्रम आ रहा होता है वह ठीक हो जाता है। चक्कर आने का जो सिम्टम होता है वर्टाइगो, वह ठीक हो जाता है। फिर सारी चीजें घूमती हुई दिखना, भ्रम जो रहता है वह ठीक हो जाता है, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन ब्रेन में अच्छा से होने लगता है। ब्लड सर्कुलेशन ब्रेन में अच्छा होगा तो मूर्छा, भ्रम, संन्यास, ये सारे कंडीशन से पेशेंट ठीक हो जाता है। फिर कमजोरी बहुत महसूस हो रही है क्योंकि ब्लड अच्छे से पंप नहीं हो पा रहा है, तो वीकनेस बहुत आई रहती है। नींद अच्छे से नहीं आती है क्योंकि हृदय रोग रहता है, रक्त अल्पता रहती है, चिंता बहुत ज्यादा रहती है, इसलिए नींद नहीं आती है। तो यह मन पे भी काम कर रहा है, हृदय पे भी काम कर रहे हैं, तो इसीलिए ये बहुत अच्छा काम करता है। और अभ्रक भस्म मन पे काम करने वाला उत्कृष्ट दवाई है। जब भी अभ्रक भस्म का सेवन आप लोग खुद करके देखिए, आपका माइंड जो है वो पॉजिटिव ऐसे चीजें सोचने लगेगा। अभ्रक भस्म का सेवन करने से ऐसा रिसर्च हुआ है कि डोपामाइन, सेरोटोनिन जो हैप्पी हार्मोन्स रहते हैं, डोपामाइन, सेरोटोनिन, एड्रीनालिन, जो पॉजिटिव हार्मोन्स, हैप्पी हार्मोन्स जो रहते हैं वह सीक्रेट होने लगते हैं, तो निगेटिविटी चली जाती है, पॉजिटिव चीजें आने लगती है, फिर नींद भी अच्छी आती है। इसलिए प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से फायदा होता है। हृदय बलवान हो जाता है। मस्तिष्क में अगर शोभ हुआ है, मेनिंजाइटिस हो गया, या मस्तिष्क में कोई आघातजन्य मतलब मानसिक कोई दुख से, काम शोक भयाद वायु, काम से, शोक से, भय से, मद मत्सर द्वेष ईर्ष्या जो भी हुआ है, मन पे जो बार बार वही वही सोचने की है, मन पे शोभ हुआ है, वह ठीक हो जाता है, तो नींद भी अच्छे आने लगती है। इस तरह से प्रभाकर वटी के जो घटक द्रव्य है वह मैंने आप लोगों को बता दिया। और, और हम लोग देखेंगे कि स्वर्ण माक्षिक का क्या काम है, लौह भस्म का क्या काम है, आप लोग को जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि ना हम लोग जो भी मेडिसिन देते हैं उसका कितने दिन तक देना है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन क्या है, इंडिकेशन क्या है, किस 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 रूप में इसको प्रयोग करते हैं, तो बहुत अच्छा अगर आप लोग जानेंगे ना तो अच्छे से चिकित्सा कर सकते हैं। तो स्वर्ण माक्षिक भस्म जो है यह तिक्त और मधुर रसात्मक रहता है, गुण में लघु रहता है, वीर्य में शीत रहता है, विपाक में कटु रहता है। और यह प्रभाव से क्या काम काम करता है, तो बल्य है, स्वर्ण माक्षिक बल प्रदान करता है, योगवाही है, रसायन है, बहुत ज्यादा वृक्ष है, शुक्र धातु को अच्छा करता है, चक्षुष्य है, आंखों के लिए स्वर्ण माक्षिक भस्म अच्छा है। फिर त्रिदोष नाशक है, कफ पित्तहर है, कफ के दोष और पित्त के दोषों को दूर करता है। फिर क्षय रोग में अच्छा करता है, पांडु रोग में अच्छा करता है, रस और रक्त का प्रसादन करता है, प्रमेह व्याधि में अच्छा करता है, कुष्ठ व्याधि में, ग्रहणी में, अर्श में, कृमि रोगों में, विष रोगों में, उदर में, शोथ में, कंडू में, मंदाग्नि में, कामला रोग में, शोष में, स्वर भंग में, अरुचि में, आम दोष, विचर्चिका, सभी प्रकार के ज्वर में स्वर्ण माक्षिक का बहुत अच्छा रोल रहता है। बस्ती की वेदना में बहुत अच्छा रहता है, जीर्ण ज्वर में, अपस्मार में, अरोचक में, अनिद्रा में, सभी व्याधियों का नाश करने में सर्वश्रेष्ठ है। ऐसा स्वर्ण माक्षिक भस्म के बारे में रस रत्न समुच्चय में एक श्लोक बताया, वो आप लोग अगर समझ गए तो बहुत अच्छा आपको फायदा होगा। स्वर्ण माक्षिक वाला प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से आपके पेशेंट जो है, हार्ट के पेशेंट है, वह तुरंत ही ठीक हो जाएंगे और उनका आयुष्य बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। हार्ट अटैक आने की संभावना कम हो जाती है। जब हार्ट अटैक नहीं आएगा, पेशेंट का सब ऑर्गन ठीक है, तो वह मृत्यु को नहीं होगा, अकाल मृत्यु नहीं होगी, उनका दीर्घ आयुष्य प्राप्त होगा। और आयुर्वेद का प्रयोजन ही है, इसलिए तो बताया दीर्घ जीवतीय अध्यायम। चरक सूत्रस्थान का पहला चैप्टर का नाम क्या है? दीर्घ काम्य। और चरक संहिता जो श्रेष्ठ चिकित्सा चिकित्सा का ग्रंथ है, उसमें क्या है? दीर्घ जीवतीयम। हमें जीना है लेकिन हमें ज्यादा उम्र वाला जीना है, स्वस्थ रह के पूरा लाइफ एंजॉय करना है, इसीलिए इसको स्वर्ण माक्षिक का है। तो रसरत्न समुच्चय में बताया, मधुर कांचना भासः सामलो रजत सन्निभा किंचित कषाय मधुरः शीता पाके कटुर लघु तत्सेवना जरार व्याधि विषर्ण परिभूयते माक्षिक धातु सकलामयग्न प्राणोरसेन्द्रस्य परम हि वृष्यः दुर्मेल्लोह द्वयमेलनश्च न स्वस्ति रोगी भुवि साध्य रूपा शिलाव्यम यम न जयत प्रसह्य। ऐसा कोई भी व्याधि नहीं है जो शिलाजीत का सेवन करने से ठीक ना हो। तो इसका मतलब यह है, अर्थाप्ति से यह अर्थ निकालना चाहिए कि हर व्याधि पे शिलाजीत का बहुत अच्छा रोल रहता है। तत्काल योगेर विधि भी प्रयुक्त स्वस्थ से चौर्जाम विपुलम ददाती। अगर इसका काल के हिसाब से और समय अवस्था के हिसाब से इसका शिलाजीत का प्रयोग किया जाए तो यह शरीर में स्वस्थता लाता है, मतलब स्वास्थ्य लाता है, ऊर्जा लाता है और आयु को बढ़ाता है। इसलिए शिलाजीत का प्रयोग चरक चिकित्सा में बताया, मैं नहीं बता रहा हूँ। आत, जो पुनर्वसु आत्रेय ने अग्निवेश को बताया, चरक जी ने प्रति संस्कृत किया, और जो हमारे पास चरक संहिता है उसमें यह बताया हुआ है, आयुर्वेद का बेसिक बुक में बताया कि शिलाजीत का प्रयोग करने से दीर्घ आयुष्य की प्राप्ति होती है, ऊर्जा, बल और स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है, और वह चीज प्रभाकर वटी में डाला है। तो कितना बढ़िया दवाई है प्रभाकर वटी। इसमें ऐसा बता रहे हैं कि जरा व्याधि प्रशमनम, मतलब बुढ़ापा को दूर करता है शिलाजीत। प्रभाकर वटी का प्रयोग करके देखिए, जिसका हृदय जो बहुत कंजेस्टिव हार्ट डिजीज में हो रहा है, सीएचडी में पेशेंट थे, हार्ट अच्छे से पंप नहीं कर पा रहा था, थकावट आ रही थी, बुढ़ापा आ रहा था, वह लोग ने जब प्रभाकर वटी प्रयोग करने लगे तो वो अंदर से युवा हो गए, अंदर से मजबूत हो गए। फिर मैंने ऐसे मैंने प्रैक्टिस में देखा कि जैसे मेरे पास एयरफोर्स के ऑफिसर आते थे, इंडियन एयरफोर्स के ऑफिसर, वो बोलते थे कि हम लोगों ने तो काम किया, सत्तर साठ साल तक काम किया, उसके बाद हम लोग थक गए, पांच साल में ही हमें वीकनेस आ रही है, बहुत ऐसा लग रहा है। जब मैंने उनको प्रभाकर वटी दिया और उन्होंने ये बताया कि हमें हृदय में बहुत वीकनेस लगती है, शरीर में वीकनेस लगती है, सेक्सुअली वीक लगते हैं, मेंटली वीक लगते हैं, हड्डियां कमजोर हो रही हैं, ऐसा हमें लग रहा है। आयुर्वेद में कुछ टॉनिक दीजिए। मैंने प्रभाकर वटी दिया उनको, केवल प्रभाकर वटी। उन्होंने ऐसा फीडबैक दिया कि हमें इतना फायदा हो गया कि जैसे हम लोग एयरफोर्स में ऑफिसर थे, जब हम लोग 20-25 साल के थे तो हम लोग दौड़ सकते थे, पीटी परेड करते थे, उस तरह से हमें ताकत आ गई है। तो ये जो ग्रंथों में लिखा है ना चरक संहिता में, वह हंड्रेड परसेंट सही है। प्रभाकर वटी का प्रयोग आप लोग करिए तो रसायन चिकित्सा के रूप में अपने आपके घर में माता पिता होंगे, दादा दादी होंगे, नाना नानी होंगे, प्रभाकर वटी आप दो दो गोली खिला के देखिए। स्वस्थ लोगों के लिए भी अगर देंगे ना तो इसका फायदा दूध के साथ दीजिए, सुबह दो गोली सुबह, दो गोली शाम को, खाने के बाद दीजिए या रसायन काल में सुबह उठते उठते ब्रश करके और दो गोली खा के और दूध पिला दीजिए। और फिर देखिए चेंजेस देखिए, आपके दादा दादी नाना नानी बोलेंगे कि हमें तो इतनी एनर्जेटिक फीलिंग आ रही है, इतना फीलिंग आ रहा है कि हम कहीं भी चल सकते हैं, कितना भी मेहनत कर सकते हैं, थकेंगे नहीं। क्या है कि वृद्ध लोग जो रहते हैं ना, वो एक पेड़ की तरह रहते हैं, बड़ा जो जैसे वृक्ष होता है आम का पेड़, तो उसके पास जाएंगे ना तो वो फल भी देता है, दूसरा कि वहां छाया रहती है। तो ये बड़े बूढ़े जो रहते हैं उनका आशीर्वाद जो हमारे पास रहता है वो हमारे साथ रहना चाहिए, भले वो हमारा कोई भी हेल्प ना करें, कुछ ना करें, लेकिन घर में बड़े बूढ़े वृद्ध लोग तो रहने ही चाहिए, क्योंकि उनका अनुभव, उनका प्यार, उनका ममता, उनका आशीर्वाद बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। और हम लोग श्रेष्ठ चिकित्सक हैं, हम लोग को अपने परिवार से शुरू करना है, फिर हमें समाज में भी ऐसा लाना है कि हमें वृद्धों को यंग बनाना है, वृद्धों को युवा बनाना है। तो इसलिए आप इसका प्रयोग करिए, शिलाजीत युक्त प्रभाकर वटी का प्रयोग कराइए, तीन महीना में रिजल्ट देखिए। फिर इसको कंटिन्यू भी दे सकते हैं, रसकल्प नहीं है। आरोग्यवर्धिनी जैसा गलती मत करिए कि आरोग्यवर्धिनी पाँच पाँच साल दे रहे हैं, परहेज करवा रहे हैं, घी नहीं खाने को दे रहे हैं, ऐसा मत करिए। इसको दीजिए आप और फिर रिजल्ट एनालिसिस करिए, क्या फायदा हुआ क्या नहीं फायदा हुआ, ऐसा देखिए। तो यह देह ढाढर्य कर भी है, शरीर को मजबूत करता है। जो बुढ़ापे में लोग बोलते हैं ना, साठ साल के बुढ़े लोग हो जाते हैं, साठ साल में बूढ़े होते हैं। जो ऋषि मुनि थे वो इतने हजारों साल जीते थे और वो पहाड़ पे चढ़ जाते थे, कंटिन्यू चलते थे। उस टाइम पे हेलीकॉप्टर नहीं होता था, उस टाइम पे कोई सुविधा नहीं होती थी, चप्पल भी नहीं होते थे, खड़ाऊ पहने तो पहने, नहीं तो नंगे पैर चल रहे हैं। इतने मजबूत क्यों होते थे ऋषि मुनि? क्योंकि ऐसे प्रभाकर वटी जैसे दवाइयां आयुर्वेद की खुद बनाते थे, खुद खाते थे और स्वस्थ रहते थे, तो इसलिए ताकत रहती थी। तो दृढ़ देह ढाढर्य कर, आप लोगों को भी किसी को अगर वीकनेस फील हो रही है कोविड की वजह से या कैसे भी, हृदय आपका अच्छे से काम नहीं कर रहा, सांस फूल रहा है, आप लोग प्रभाकर वटी का सेवन करिए और तीन महीना बारह हफ्ता जाने दीजिए, उसमें देखिए रिजल्ट क्या इंप्रूवमेंट आता है। शरीर में एकदम दाढ़र्यता आती है, क्योंकि शिलाजीत डाला हुआ है, स्वर्ण माक्षिक डाला हुआ है, लौह भस्म डाला हुआ है, खून भी अच्छा बनेगा, हड्डियां भी मजबूत होंगी, आपका मज्जा धातु अच्छा होगा, मज्जा धातु अच्छा होगा, शुक्र धातु अच्छा होगा। इसलिए यह शिलाजीत वाला प्रभाकर वटी प्रयोग करिए। फिर मेधा स्मृति कर, उसमें ना मेमोरी भी अच्छा होता है। पार्किंसन डिजीज हो गया या फिर ये अल्जाइमर्स हो गया, इसमें एमनीशिया होता है, मेमोरी लॉस होने लगता है, इंसान ना भूलने लगता है, उसको वो चीज़ याद नहीं रहता। तो हमारे सर बताते हैं कि जितना मेधा की अग्नि अच्छी है उतना आयुष्य बढ़ता है, जितना इंसान बुढ़ापे में दिमाग का यूज करेगा। फॉर एग्जाम्पल रतन टाटा जी को देखिए, रतन टाटा जी अभी कितने वृद्ध हैं, तब भी उनका जो डिसीजन होता है क्विक डिसीजन होता है, वो जो भी फैसले लेते हैं वो इतना अच्छा लेते हैं। तो रतन टाटा जी का दिमाग अच्छा है, अभी भी अच्छा है, वो वृद्ध होके भी इतने स्ट्रांग है दिमाग से, तो वह दीर्घायुष्य हैं। इसीलिए ना मेधा की अग्नि अच्छी होनी चाहिए, स्मृति अच्छा होना चाहिए, दिमाग अच्छा होना चाहिए। तो आप ना अपने घर में जितने भी आसपास जितने आपके घर में वृद्ध लोग हैं, पूजनीय लोग हैं, उन सबको आप प्रभाकर वटी का सेवन कराइए, दूध के साथ सुबह शाम दो दो गोली खिलाइए और फिर रिजल्ट देखिए। आपको बोलने की जरूरत नहीं है, वो खुद बोलेंगे कि प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से हमारा मेमोरी अच्छा हो गया, हमको नींद अच्छी आ रही है, अंदर से स्वास्थ्य लाभ ऐसा हो रहा है, अंदर से एनर्जेटिक फील हो रहा है। और आप लोग देखेंगे कि वह लोग ना बहुत ज्यादा शांत होंगे। अभी क्या है, बुढ़ापे में बहुत ज्यादा चिड़चिड़ होती लगती है, लोग बोलते हैं कि बुढ़ा सठिया गया है, बुढ़िया सठिया गई है, ऐसे लोग बोलते हैं। क्यों ये सठियाना क्या होता है? मन में एंग्जाइटी रहती है, चिड़चिड़पना रहता है, एक्सपेक्टेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ऐसे तो हमारे ये हिंदू धर्म में बताया है कि उस टाइम पे वानप्रस्थ आश्रम में भेज देना चाहिए बूढ़े बूढ़ी को, ले, लेकिन आजकल ये पॉसिबल नहीं है। वन तो है नहीं, जंगल है नहीं, और बूढ़े बूढ़ी को हम कैसे छोड़ दें वानप्रस्थ में? नहीं, नहीं, उनमें कुछ अटैचमेंट रहती है कि हमने जिंदगी भर इतना मेहनत किया, हमारे बेटे बहू को ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए। तो ठीक है, उनका एक्सपेक्टेशन अच्छा है, हमें हमें जितना हम कर सकते हैं हम करें, बाकी छोड़ देना चाहिए। हम उनको ये कर सकते हैं चिकित्सा के रूप में कि हम उनको अच्छा मेडिसिन दें, उनका चिड़चिड़पना, फिर कोई छोटी छोटी बात पे भड़क जाना, क्रोध करना, डिप्रेसिव। अब क्या है ना कि अभी लॉकडाउन में जो माता पिता है ना, उनको घूमना फिरना नहीं है, बातचीत नहीं है, हर चीज में रेस्ट्रिक्शन है, तो उनमें ना बहुत एंग्जाइटी हो रही है, बहुत ज्यादा डिप्रेशन आ रहा है, बहुत ज्यादा क्रोध आ रहा है, कुछ करने को नहीं है। इसीलिए ऐसे सारे कंडीशन में आप ना इसका प्रयोग करिए। जब टीवी ऑन करते हैं ना तो आजकल कोविड के इतने चर्चा आते हैं कि इतने डेथ हो गई, इतना डेथ हो गया, खून खराब हो गया, ये हो गया, वो हो गया, वो सबसे ना सोनिया गांधी ने राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनाने के लिए किया, ये बात से टेंशन आता है लोगों को। फिर राहुल गांधी ने ये बयान दिया, राहुल गांधी ने मोदी को ये बोला, हमें कुछ लेना देना नहीं है, राहुल गांधी कौन है, मोदी कौन है, वो प्रधानमंत्री है ठीक है, राहुल गांधी कांग्रेस अध्यक्ष है ठीक है, अध्यक्ष थे अभी नहीं है लेकिन महासचिव है ठीक है, हमें क्या करना है, हमें राहुल गांधी के बोलने से हमको क्या अपना स्वास्थ्य को क्यों खराब करना है। इस छोटी छोटी बात से जो टेंशन आता है, लोगों का स्वास्थ्य बिगड़ रहा है छोटी छोटी बात से, जिनसे लेना देना नहीं है उनसे भी, उनकी बात सोच के भी हमें टेंशन आता है। तो ये सारे कंडीशन में प्रभाकर वटी का प्रयोग करेंगे तो माइंड में ना स्ट्रांग, ऐसे माइंड स्ट्रांग हो जाएगा। फिर ना वो बातों को हम इग्नोर करेंगे और अपने पे ध्यान देंगे। अपना शरीर अच्छा है तो देश अच्छा है, सोसाइटी अच्छा है, तभी सब कुछ अच्छा है। तो ये ध्यान देना चाहिए। फिर यह मेद का भी शरण करता है। जो मोटे लोग रहते हैं, अगर ना उनको प्रभाकर वटी दे दिया जाए शिलाजीत युक्त, तो वो मेद को अच्छे से निकालता है, हृदय की गति अच्छी होती है, आयुष्मान स्वास्थ्य में अच्छा फायदा करता है। फिर मूत्र रोग नाशक, बहुत सारे बूढ़े लोग जो रहते हैं ना वो यूरिन को कंट्रोल नहीं कर पाते, या तो उनको ये प्रोस्टेट का प्रॉब्लम रहता है या फिर कंट्रोल पावर कम हुआ रहता है। ऐसा आप लोग को देखा ही होगा आप लोगों ने, बेड पे कभी कभी उनको पॉटी हो जाती है, यूरिनेशन होने लगता है, कंट्रोल पावर कम होने लगती है। तो जब का प्रयोग आप जब कर रहे हैं तो कितना अच्छा फायदा होगा। मैं प्रभाकर वटी का आपको रेट बताता हूँ। तो यह आधा किलो है ढाई हजार रुपये किलो का, ढाई हजार रुपये का आधा किलो आता है, मतलब पाँच हजार रुपये किलो है। पाँच हजार में पाँच हजार गोली आती है, मतलब एक गोली एक रुपये की पड़ रही है। तो इतना सस्ता दवाई है, एक रुपये की एक गोली। या आप दो दो गोली देंगे अगर वृद्ध माता पिता को या दादा दादी को, दिन का चार रुपये का खर्च कर रहे हैं, तो ये ज्यादा अच्छा है ना। वो स्वस्थ भी रहेंगे, सुखी रहेंगे, जिंदगी भर मेहनत किया है तो उन लोगों को हमें सुख देना है वो अवस्था में, वो मतलब जिंदगी का जो वो टाइम है उसमें सुख देना है। प्रभाकर वटी आप लोग दीजिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। तो यह फिर क्या करता है, यक्ष्मा को दूर करता है, वयस स्थैर्यकर भी है, त्वक रोग नाशक है। अगर चेहरे में झुर्रियां पड़ रही हैं, रिंकल्स आ रहे हैं, बूढ़े लोग को या कोई भी लोग को ना, कोई नहीं चाहता कि हम ना बूढ़े दिखें, हमको रिंकल्स पड़े। स्त्रियों को तो खासकर ये रहता है कि हम अच्छी दिखनी चाहिए, तो जिनको भी रिंकल्स पड़ना शुरू हो गया, रुक्षता आ रही है, तो प्रभाकर वटी का प्रयोग करिए जिसमें शिलाजीत है, तो ये वली पलित नाशक नाशक भी है और झुर्रियां आना सब ठीक कर देता है। त्वक रोग नाशक है, आम पाचक है, कफ रोग नाशक है, क्षय में काम करता है प्रभाकर वटी, उदर रोग में अच्छा करता है, वातिक अर्श में काम करता है, बस्ती में वेदना हो रही है उसमें अच्छा करता है, प्रमेह में अच्छा करता है, गुल्म में अच्छा करता है, प्लीहा रोग में अच्छा करता है। फिर किडनी स्टोन की वजह से अगर वीकनेस आई है उसमें अच्छा काम करता है, मूत्र कृच्छता में अच्छा काम करता है। इसका प्रयोग करने से अच्छे से यूरिन होने लगता है, क्योंकि किडनी, यूरेटर और ब्लैडर ये अगर वीक हो गए हैं, नेफ्रॉन्स वीक हो गए हैं, तो यूरिन अच्छे से नहीं बन पाता। पक्वाशय में अगर पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट नहीं हो रहा है, सारकेट विभाजन नहीं हो रहा है, तो अच्छे से मूत्र उत्पत्ति नहीं हो रही है, वहां पर भी ताकत चाहिए हमें, रसायन वहां पे भी काम करता है। तो इसलिए प्रभाकर वटी का प्रयोग करेंगे तो सारकिट विभाजन अच्छे से होगा, और किडनी का काम अच्छा होगा, लीवर का काम अच्छा होगा, यूरिन अच्छे से बनेगा और निकलेगा। मतलब सम सम मल क्रिया ऐसा जो बताए, मल क्रिया अच्छी होने लगेगी तो पेशेंट अपने आप ही ठीक हो जाएगा, उसका स्वास्थ्य प्राप्त होगा। इसलिए मूत्रकृच्छता में काम करता है, श्वास कास में काम करता है, पांडु, अपस्मार, उन्माद, हृदशूल, त्वक दोष, कुष्ठ, कृमि, अपची, सज्वर, पांडु, बुखार भी आ रहा है और पांडुता भी है, उसमें अच्छा काम करेगा, शोफ में अच्छा काम करेगा, अग्निमांद्यता में करेगा, आम दोष में बहुत अच्छा काम करेगा।
उसी तरह से लौह भस्म डाला हुआ है, लौह भस्म के डालने की वजह से अच्छा सा अग्नि की दीप्ति होती है। अग्नि दीप्त कैसे होता है? लौह भस्म जो है यह ना यकृत का कार्य अच्छा करता है। एक एक जो सेल्स रहते हैं जो अपना पैंक्रियाटिक जूस को सिक्रेट करते हैं, फिर सकस इंट्रिकस का सिक्रीशन करते हैं, फिर उसके बाद में बाइल का सिक्रीशन कर रहे हैं। एक एक ग्लैंड, एक एक सेल अच्छे हो जाते हैं लौह भस्म का, उनमें ताकत आ जाती है। अच्छा ताकत आती है तो अच्छा सा पित्त निकलेगा, तो अग्नि प्रदीप्त हो जाएगा, जाठराग्नि अच्छी होगी, धात्वग्नि अच्छी होगी, भूताग्नि अच्छी होगी। इसलिए लौह भस्म युक्त जो प्रभाकर वटी, इसका सेवन, ये रसायन द्रव्य है, ये सोचिए केवल हार्ट की दवाई नहीं है, ये रसायन द्रव्य है। तो इसका प्रयोग करने से ना पेशेंट का भूख बढ़ जाती है, फिर उसके बाद में कोष्ठ शुद्धि होने लगती है, पेट अच्छे से साफ होने लगता है, फिर रक्त बढ़ता है, कफ वातहर है, फिर यह शूल में अच्छा करता है, अर्श में, प्रमेह में, कामला में, पांडु में, आमवात में, उदर रोग में, शोफ, दाह, फिर आम शूल, आम कफ, फिर शोष, कुष्ठ, रक्तज रोगों में ये बहुत अच्छा काम करता है। हीमोग्लोबिन अच्छा हो जाता है लौह भस्म का प्रयोग करने से, इसलिए इसका प्रयोग करते हैं तो बहुत अच्छा पेशेंट को रिलीफ मिलता है। पेशेंट बोलता है कि हमें बहुत अच्छा फायदा हुआ। फिर अभ्रक भस्म जो है, अभ्रक भस्म डाला हुआ है तो अभ्रक भस्म का प्रयोग करने से क्या होता है कि अभ्रक भस्म जो रहता है वह स्निग्ध होता है, रुचि कारक होता है, खाने में टेस्ट आने लगता है, जिंदगी जीने का मजा आने लगता है अभ्रक भस्म का सेवन करने से, और बॉडी में रीजनरेट करता है कोई भी सेल्स को, आयुष्य बढ़ाता है, केश है, बालों के लिए अच्छा है, त्रिदोषघ्न है। और फिर दूसरा क्या है, अभ्रक भस्म रसायन है, उत्तम बाजी करे, सेक्सुअली इंसान बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाता है, जितना एक्टिव होगा उसको जिंदगी जीने का मजा आता है, जिंदगी जीना चाहिए। ऐसा वाग्भट में बताया है कि सर्वभूत सुखम सर्वभूतानां प्रवर्तया, इस दुनिया में जो भी प्राणी आए हैं, मनुष्य योनि में हो, जान मतलब पशु पक्षी के रूप में हो, यक्ष हो, गंधर्व हो, सभी की ये कामना रहती है कि वो सुखी रहें। जिंदगी भर लोग मेहनत करते हैं, जो भी अपने व्यवसाय करते हैं, अच्छा काम करते हैं, बुरा काम करते हैं, सुख की प्राप्ति के लिए करते हैं। तो सुख की प्राप्ति ऐसा नहीं है कि हमारे पास सौ करोड़ हो गया, एक लाख करोड़ हो गया तभी हम सुखी होंगे। सुखी शरीर से होना चाहिए, मन से होना चाहिए। तो जब तक हमने सारे साधन जमा कर लिए लेकिन शरीर से बीमार है तो वो सुख का क्या मतलब है। इसलिए शारीरिक सुख और मानसिक सुख, आध्यात्मिक सुख, यह सब ये प्रभाकर वटी से प्राप्त होता है। शरीर स्वस्थ रहता है, युवा हो जाता है, अंदर से फीलिंग अच्छा होता है, अंदर से फील गुड फैक्टर ऐसा फील होने लगता है, तब ना पेशेंट जल्दी रिकवर करता है। इसलिए प्रभाकर वटी का आप लोग प्रयोग करिए। इसमें एक चीज बताना रह गया, वंशलोचन। वंशलोचन जो रहता है वह फुफ्फुस पे बहुत अच्छा काम करता है, फुफ्फुस के जो लंग्स के एल्वोलाइज है, ब्रोंकियल्स है, उसमें बहुत अच्छा काम करता है। और दूसरा अर्जुन डाला हुआ है और वह पित्त का भी शमन करता है वंशलोचन, और रक्त की शुद्धि भी करता है वंशलोचन।
जो बांस होता है बाम्बू, उसके बीच में वंशलोचन पाया जाता है। तो वंशलोचन अगर जो भी द्रव्य में डाला है, मन का प्रसादन करता है, साधक पित्त को अच्छा करता है, पित्त का शमन करता है, अम्ल पित्त में भी देते हैं, सीतोपलादि चूर्ण में, तालिसादि चूर्ण में वंशलोचन डाला हुआ है। और अर्जुन जो है, अर्जुन के छाल की क्वाथ की भावना दी है, तो अर्जुन जो है हृदय बताए। तो प्रभाकर वटी में अर्जुन का क्या रोल है? प्रभाकर वटी में अगर देखा जाए तो सभी द्रव्य तो हैं, लेकिन अभ्रक भस्म और अर्जुन, इसका कॉम्बिनेशन से क्या फायदा होता है कि हृदय जो रहता है मजबूत हो जाता है। अर्जुन के बारे में ऐसा बताया भावप्रकाश निघंटु में कि ककुभ अर्जुन नामाख्यो नंदी सर्जश कीर्तितः इंद्रदु वीरवृक्षश्च वीरश्च धवला स्मृतः ककुभ शीतलो हृदय शतशय विशास्त्रजित, मतलब हृदय बताए शतशय में अच्छा काम करता है। मेदोमेह व्रणान हंति तुव्र कफ पित्त हृद, कफ और पित्त में बहुत अच्छा काम करता है। तो इसका रस होता है वो कषाय रसात्मक होता है, विपाक कटु होता है, वीर्य शीत होता है और इसका प्रभाव रहता है हृदय रहता है, हार्ट के लिए बहुत अच्छा रहता है। आप लोग ना चिकित्सक लोग हैं, आप लोग को ना दिन रात ड्यूटी करना पड़ता है, आप लोग का भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेवल बढ़ रहा है, आप मतलब किसी भी वजह से स्ट्रेस लेवल बढ़ रहा है, फाइनेंशियली या करियर बनाने की वजह से या कैसे भी, आप लोग को बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है। आप लोग चिकित्सक हैं तो आप लोग भी प्रभाकर वटी का प्रयोग करिए, दो दो गोली सुबह शाम। आप लोग ऐसा फील करिए कि आप लोग को जो एनर्जी लेवल है वो बढ़ गया, ऐसा आप लोग प्रभाकर वटी खुद खा के देखिए। स्वस्थ से स्वास्थ्य रक्षणम व्याधि परिमोक्षम च, स्वस्थ व्यक्ति का स्वास्थ्य टिकाए रहना भी बहुत जरूरी है, इसलिए आप लोग सभी लोग प्रभाकर वटी का सेवन करिए। तो इसका प्रयोग करने से क्या होता है कि हृदय का पोषण अच्छे से होने लगता है। जो प्रभाकर वटी में अर्जुन के छाल की भावना डाली है, उससे हृदय का पोषण, हृदय को नरिशमेंट मिलना जरूरी है, हृदय का पोषण अच्छा लगता है, हृदय के स्नायु के बल प्राप्त हो जाता है, जो भी कार्डियक मसल्स है ना उनको स्ट्रेंथ मिलता है, कोरोनरी आर्टरीज को ताकत मिलता है, वहां पे ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होने लगता है, हृदय का कार्य अच्छा होने लगता है, हृदय का स्पंदन है, हार्ट बीट है वो अच्छे से होने लगता है, हृदय का पंपिंग अच्छे से होने लगता है, और इससे नॉर्मल रक्तदाब जो रहता है मतलब बीपी जो है वो बैलेंस्ड हो जाता है, और यह हृदय को बल देता है, रक्त का प्रसादन करता है। और अगर रक्त अगर कहीं पे ब्लीडिंग हो रहा है उसको भी प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से जल्दी से क्लॉट हो जाएगा। तो यह रक्त का स्तंभन भी करता है, इससे रक्त वाहिनी का जो संकोच है वह खुल जाता है, तो इससे बहुत अच्छा फायदा होता है। प्रभाकर वटी का प्रयोग हम लोगों ने वेरिकोज वेन्स में, डीप वेन थ्रोम्बोसिस में भी किया, या पोर्टल हाइपरटेंशन में जो पोर्टल वेन का वराइसिस हो जाता है, या मतलब जो वराइसिस मतलब जो डायलिटेशन वगैरह होके जो ट्यूनिका इंटरना मीडिया एक्सटर्ना वो जो खराब हुआ है उन सबको ताकत मिलता है, क्योंकि रक्त धातु के ही मृदुपाक से सिराएं और कंडरा बनती है। या एन्यूरिज्म की कंडीशन होती है जिसमें ना बहुत ज्यादा संकुचित हो जाती है, उन सब में भी प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से वह नॉर्मल हो जाती है, फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है। तो varicose veins, deep vein thrombosis, ये सब में भी इसका प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा हुआ है।
उसी तरह से वेंट्रिकुलर रिगर्जिटेशन नहीं, जो tricuspid regurgitation, mitral valve regurgitation, bicuspid valve regurgitation, ऐसा कंडीशन रहता है। तो ये वॉल पे भी अच्छा काम करता है। रिगर्जिटेशन क्यों हो रहा है? क्योंकि वहां पे जो वॉल रहती है वो वीक हो जाती है, अच्छे से ब्लड जो है ऑरिकल से वेंट्रिकल्स में नहीं जा पा रहा और वह थोड़ा सा ऊपर फेंक देता है, रिवर्स आ जाता है, तो उसकी वजह से हृदय में श्वास लगने लगता है। तो इसके लिए एलोपैथी में तो इलाज ही नहीं है, वो लोग वॉल रिप्लेस करते हैं, लेकिन वॉल रिप्लेस करने के बाद भी कोई गारंटी नहीं है। और आयुर्वेद में प्रभाकर वटी का प्रयोग करिए आप लोग, और जो वॉल का रिगर्जिटेशन हो रहा है वह भी ये श्रेष्ठ रसायन है, क्योंकि इसमें स्वर्ण माक्षिक भस्म है। ऐसे ही काम नहीं मैं बता रहा हूँ, ऐसे जादू टोना नहीं बता रहा हूँ, स्वर्ण माक्षिक भस्म है, अभ्रक भस्म है, शिलाजीत है, लौह भस्म है, वंशलोचन है और अर्जुन के छाल की भावना है। इतना अच्छा शिलाजीत से इतना अच्छा होता है कि वॉल्स जो रहते हैं मजबूत हो जाते हैं, वॉल्स में ताकत आ जाती है, उसमें ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाता है, तो रिगर्जिटेशन ठीक हो जाता है। मायोकार्डियल इंफार्क्शन में भी ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होने लगता है, तो जो इस्चेमिक चेंजेस आते हैं मायोकार्डियम में वो अच्छा हो जाता है। इसलिए इसका प्रयोग आप लोग करिए, बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से श्वसन संस्थान में यह कास को ठीक करता है, श्वास को ठीक करता है, मूत्र संग्रहण अच्छे से होना, मूत्र का विरेचन अच्छे से होने लगता है। फिर यह जो है रक्त प्रदर में भी प्रभाकर वटी का प्रयोग मैंने कभी-कभी रक्त प्रदर में किया, मैंने क्योंकि ऐसा सोचा कि रक्त धातु पे अच्छा कर रहा है, हृदय पे कर रहा है, तो क्यों ना रक्त प्रदर में देख के दिया जाए। पेशेंट ने ऐसा बताया कि हमारा ना, हमको अंदर से फीलिंग अच्छा नहीं लगा, हम जो डिप्रेशन में थे वो ठीक हो गया। और अर्जुन का छाल वगैरह है, कषाय रस से काम कर रहा है, स्वर्ण माक्षिक है, रक्त धातु को अच्छा कर रहा है, लौह भस्म है, तो रक्त प्रदर में भी जरूरी नहीं है कि आप रक्त प्रदर में एक पर्टिकुलर फॉर्मूला यूज करें। प्रदरांतक लौह, प्रदरांतक रस, बोलबद रस, पुष्यानुग चूर्ण, टंडुलोदक, इसी से आप प्रदर रोग ठीक करें, ऐसा नहीं है। आप इसका भी एंडोमेट्रोसिस, एडिनोमायोसिस, ये सब कंडीशन में रक्त प्रदर फाइब्रॉइड है, तो उन सब में भी इसका प्रयोग करके देखिए, बहुत अच्छा फायदा होता है। तो इस तरह से मैंने अलग अलग जगहों पे इसका प्रयोग बताया। और प्रभाकर वटी है वो हृदय पे अच्छा काम कर रहा है, रक्त धातु पे अच्छा काम कर रहा है, रक्त वाहिनियों पे अच्छा काम कर रहा है, रक्त धातु पे, रस धातु पे अच्छा काम कर रहा है। इससे हृदय का गति अच्छा हो जाता है, हृदय को उत्तेजना मिलती है, हृदय का कार्य अच्छा हो जाता है, छोटे छोटे जो रक्त वाहिनियां होती है वह ठीक हो जाती है, ब्लड प्रेशर अच्छा से हो रहा है, रक्त में जो पानी है बहुत ज्यादा जिससे शोथ हो रहा है वह ठीक हो जाता है, रक्त वाहिनियों का जो शिथिलता है जैसे डीप वेन थ्रोम्बोसिस या फिर वेरिकोज वेन्स, वेरिकोसिटी है, उसमें फायदा हो जाता है। तो इसीलिए इसका प्रभाव जो है हृदय पे, वृक्क पे, गर्भाशय पे भी हो रहा है। इनडायरेक्ट वे में गर्भाशय भी ठीक हो रहा है, वहां पे भी ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से हो जाता है। तो इनफर्टिलिटी जैसे कंडीशन में भी प्रभाकर वटी का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है, क्योंकि हमें रक्त धातु अच्छा करना है, रस धातु अच्छा करना है, हृदय अच्छा करना है, उस तरह से अगर हम करेंगे तो इनफर्टिलिटी भी ठीक हो जाता है। तो इसलिए आप लोग इसका प्रयोग करिए और आप लोग करने के बाद खुद खा के देखिए, उसके बाद मुझे बताइएगा। हम लोग ना अपने आप को ऐसा स्वस्थ रखेंगे कि कभी बीमार ही नहीं पड़ना हम लोगों को, व्याधि आएगी निकल जाएगी। इस तरह से आप लोग करिए। तो मैं अपना लेक्चर बंद करता हूँ। आप लोग जो प्रश्न उत्तर प्रश्न बोले हैं उसका उत्तर देने का प्रयत्न करता हूँ।
आप लोग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, इसलिए तो मैं खुल के सब चीज़ बताता हूँ, उतना एनालिसिस करके मैं ऐसे ही नहीं आता हूँ, मैं पढ़ के आता हूँ, मैं उस पर सोचता हूँ, फिर अपने सर के नोट्स पढ़ता हूँ, अपने सर का एनालिसिस करता हूँ, उनके लेक्चर्स मराठी में एनालिसिस करके उतना मेहनत करके आप लोगों को बताने के लिए आता हूँ, क्योंकि मुझे आप लोगों के साथ आगे बढ़ना है, आप लोगों को भी बढ़ाना है, खुद को भी बढ़ाना है। डॉक्टर प्रदीप जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर विपिन पांडे जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सुभाष भार्गव जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर कुसुम पांडे जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सरिता राणा जी नमस्ते प्रणाम आपको। एक मिनट रुकिए, ये हैंग हो रहा है, एक मिनट बस रुक जाइए, थोड़ा हैंग हो रहा है ये। डॉक्टर सरिता राणा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर शिवानी जी नमस्ते प्रणाम आपको। गगन अग्रवाल जी बोल रहे हैं कि गुरुदेव प्रभाकर वटी कार्डियोमेगाली हाई बीपी और पाल्पिटेशन में देते हैं। आपका बात हंड्रेड परसेंट सही है, मैंने भी इतना देर से यही बताया, पाल्पिटेशन में करता है, कार्डियोमेगाली में करता है, हाई बीपी में बहुत अच्छा दवाई है, रसायन द्रव्य है। प्रीति जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रभाकर श्रीवास्तव जी, आप ना बीपी में इसका प्रयोग करके देखिए, योगेंद्र रस, प्रभाकर वटी, हृदयार्णव रस, नागार्जुनाभ्र रस, ये बहुत अच्छी दवाइयां हैं, बीपी में बहुत अच्छा फायदा करती हैं। डॉक्टर राम जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर मुनीरा जी बोल रही हैं नमस्ते sir, post covid bradycardia pulse up to 58 में प्रभाकर वटी दे सकते हैं क्या, प्लीज गाइड। 100% आप प्रभाकर वटी दीजिए, पल्स रेट इसमें बहुत अच्छा हो जाएगा, ब्रैडीकार्डिया अच्छा हो जाएगा। आपको जरूरत नहीं है कि आप नारदीय लक्ष्मी विलास रस दे के और फिर ब्रैडीकार्डिया को करें, उसमें नारदीय लक्ष्मी विलास उत्तेजना बहुत ज्यादा देता है, उससे पसीना ज्यादा आता है, तो यह ज्यादा सेफ है। प्रभाकर वटी का प्रयोग दो दो गोली सुबह शाम करिए। और मुनीरा जी आप खुद भी खाइए इसको, आप खुद खा के और फिर रिजल्ट देखिए कि आपको कैसा फील हो रहा है। जब कोई भी मेडिसिन आप खुद खाएंगी ना तो आपको जो फील होगा वो आप दूसरों को भी बता सकते हैं कि मैंने भी खाया था रसायन के रूप में तो मुझे फायदा हुआ, तो आप फिर कॉन्फिडेंस बढ़ता है। इसलिए प्रयोग आप भी करिए, सस्ता दवाई है, महंगा दवाई नहीं है, एक रुपए की एक गोली आती है। डॉक्टर दशरथ जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर वर्षा जी बहुत बढ़िया चीज़ बोल रही हैं कि धमनी प्रतिचय में देंगे, हंड्रेड परसेंट धमनी प्रतिचय में, बीपी में high blood pressure, low blood pressure सभी में इसको प्रयोग करते हैं, बहुत अच्छा फायदा होता है। डॉक्टर सत्यभान जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रशांत जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सुभाष जी ने बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा है कि किसी किसी रोगी का बीपी हाई हो जाता है, किसी किसी का लो हो जाता है, ऐसे कंडीशन में क्या देना चाहिए। आप प्रभाकर वटी है ना, इसका प्रयोग दूध के साथ करिए रसायन मात्रा में, और सुबह क्या करिए कि प्रभाकर वटी दो चम्मच खिला के और ब्रह्म रसायन खिला के और पेशेंट को बोले कि थोड़ा वॉक करके आए, एक से दो किलोमीटर जितना वो चल सकता है, पहले सौ स्टेप चले फिर दो सौ स्टेप चले, ऐसे धीरे धीरे बढ़ाना है। तो ऐसे पेशेंट का ब्लड प्रेशर है ना, क्योंकि हार्ट जो रहता है, हृदय जो रहता है, उसको पंप करना होता है। जब हम चलते हैं ना तो वो हृदय को, हृदय में ब्लड सर्कुलेशन करने में आसानी जाती है, तो चलना बहुत जरूरी है। ऐसे बीपी, हाई बीपी हो रहा है, लो बीपी हो रहा है, पल्स रेट अप डाउन हो रहा है, तो प्रभाकर वटी ब्रह्म रसायन खिला के पेशेंट को रोज चलने को बोलिए या च्यवनप्राश खिला के ऐसा बोलिए, पेशेंट का ना विद इन फिफ्टीन डेज ये हाई बीपी लो बीपी का प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगा, पेशेंट एकदम स्वस्थ हो जाएगा, उनको बहुत अच्छा लगेगा। क्योंकि ना एलोपैथी के जो कार्डियो, कार्डियक सर्जन रहते हैं, बड़े बड़े जो कार्ड हार्ट स्पेशलिस्ट रहते हैं, उनको लो बीपी हाई बीपी कंट्रोल करना नहीं आता है। हाई बीपी का इलाज करते हैं या लो बीपी का, दोनों का करने में उनको मुश्किल होती है। ऐसी दवाइयां हैं जो हाई बीपी लो बीपी में भी काम करती हैं, लेकिन उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और आयुर्वेद की ये प्रभाकर वटी है, एक तो साइड इफेक्ट भी नहीं है और सेफ है और अच्छा रिजल्ट देती है, इसलिए इसका प्रयोग करिए, आपको हंड्रेड परसेंट फायदा होगा। डॉक्टर राजेंद्र जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर निक पाटिल जी बोल रहे हैं कि किस प्रकृति में नहीं दे सकते हैं, ऐसा कहीं भी उल्लेख नहीं है। स्वर्ण माक्षिक, लौह भस्म, अभ्रक भस्म, फिर शिलाजीत, ये हर प्रकृति में देने वाला रसायन द्रव्य है सारे। अर्जुन का क्वाथ है, सब कंडीशन में इसको दे सकते हैं, इसको लिए कहीं भी ऐसा कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है। सनातन सत्य जी बोल रहे हैं कि हील पेन में रक्त दुष्टि और करने से रक्त मोक्षण के अलावा रक्त पाचा, रस पाचा, कैशोर गुगुल, पंचतिक्त घृत गुगुल, गुड़ुची और स्थानिक स्नेहन स्वेदन दे सकते हैं। स्वेदन किसका दें? आप स्वेदन करने के लिए क्या करिए कि गर्म पानी करिए, उसमें थोड़ा सा नमक डालिए और पेशेंट को उसमें बैठा के पैर को डुबा के रखने के लिए बोलिए। पेशेंट का ना पेन जो है वो पूरी तरह से कम हो जाता है। ऐसा करिए। और आपने जो रक्त दुष्टि के लिए रक्त मोक्षण ये सब बताया ना, बहुत अच्छा है। और खड़े खड़े पानी नहीं पीना है, वो भी हेतु का वर्ज करना है, पेशेंट को बहुत अच्छा फायदा होता है। कभी कभी बस्ती भी देना पड़ता है, क्षीरबला तेल या सहचरादि तेल, और वहां पे स्नेहन भी करना पड़ता है, उससे फायदा हो जाता है, पेशेंट ठीक हो जाता है। निक पाटिल जी बोल रहे हैं कि इसमें जो स्वर्ण माक्षिक भस्म है वो रस रक्त धातु आम का पचन करता है। हंड्रेड परसेंट आपकी बात सही है, वो यही काम करता है। डॉक्टर अभिदीप जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर रमन गर्ग जी बहुत बढ़िया चीज बता रहे हैं, ये बता रहे हैं कि हलीमक में योगराज रसायन, प्रभाकर वटी, योगराज अनुपान देने से दिन के ही कमाल दिख जाता है। जी आपका बात हंड्रेड परसेंट सही है, ये मैंने भी यूज़ किया है, हमारे सर लोग भी यूज़ करते हैं, मैंने खुद भी यूज़ किया है, इससे हलीमक में बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर योगराज, योगराज मतलब ताप्यादि लौह, ताप्यादि लौह या योगराज रसायन, इसका प्रयोग वो रस और रक्त का प्रसाधन करता है, इसलिए बताया है। डॉक्टर सोनम जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर सत्य प्रकाश जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर अभिदीप जी बोल रहे हैं कि आपने बताया कि कार्डियोमेगाली में हृदय बल औषधि के साथ बस्ती कौन सी योजना करनी चाहिए। तो हृदय को बल तो ये प्रभाकर वटी है, बस्ती देना है तो दशमूल काढ़े का दीजिए, फिर धन्वंतर तेल का दीजिए, क्षीरबला तेल का दीजिए, चंदन वाला लाक्षादि तेल का दीजिए, कोई भी तेल का बस्ती होना चाहिए। बस्ती से कार्डियोमेगाली नॉर्मल हो जाता है। और यह मैंने खुद देखा है, फोर्टी डेज में कार्डियोमेगाली कितना भी बड़ा है वो पूरी तरह से वायु निकलते जाएगा, वायु अनुलोमित होगा, स्नेहन होगा अनुवासन बस्ती से, पेशेंट का हार्ट जो है नॉर्मल शेप में आता है। और यह हृदय व्यास बोल रहा है, अपने वाग्भट में बताया है कि वायु की वजह से व्यास होता है, संकोच होता है, संग होता है, यह सब बताए, भ्रंश होता है, यह सब बताया है, मैं नहीं बता रहा हूँ, वाग्भट। उसका एप्लीकेशन हम कार्डियोमेगाली में करते हैं और बस्ती देने से फायदा होता है। हृदय बल देना है और यहाँ पे वायु का शमन करना है, पूरी तरह से पेशेंट ठीक हो जाते हैं।
कीर्ति जी बोल रहे हैं कि सर नौ, तीन से नौ महीने देने के लिए कंटिन्यू दे सकते हैं। जी आपका बात सही है। ये सत्यवान जी बोल रहे हैं कि कोई रोगी जब ज्वर में प्रलाप एवं विलाप करते हैं तो इसमें एक ही दिन में ठीक हो जाता है। आपका बात हंड्रेड परसेंट सही है। जो पेशेंट इररिलेवेंट टॉकिंग कर रहा है वो ज़्यादा एंग्जाइटी में, प्रभाकर वटी का प्रयोग करिए, पेशेंट का वो मानसिक कंडीशन ठीक हो जाएगा। ज्वरघ्न दवाइयाँ दीजिए और साथ में ये दीजिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। डॉक्टर तेजवीर सिंह जी नमस्ते प्रभा, नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर भावना जी नमस्ते प्रणाम आपको। और इन्होंने विनोद पटेल जी ने बोला है कि प्रभाकर वटी, सर्पगंधावटी, हृदयार्णवटी कब देना चाहिए? तो प्रभाकर वटी जो है ये हार्ट के कंडीशन में तो दे रहे हैं, सर्पगंधावटी है वो निद्रा कर है, नींद जब नहीं आ रही है और बीपी बीपी जब बढ़ा हुआ है तब ये काम करते हैं। सर्पगंधा सर्पगंधा है, उसमें केवल एक वनस्पति रहता है। हृदयार्णवटी जो है इस पर मैं लेक्चर लूंगा तो मैं आप लोगों को और अच्छे से बताऊंगा। हृदयार्णव रस है, हृदय हृदयावरण नहीं होता है, हृदयार्णव, आप स्पेलिंग देखिए, हृदयार्णव रस। हृदयार्णव जो रहता है वह भी हृदय को ताकत देता है, लेकिन हृदयार्णव रस से प्रभाकर वटी ज्यादा इफेक्टिव है। प्रभाकर, कोई भी सूर्य की प्रभा रहती है उस तरह से जो प्रभा जो सब जगह फैलती है उस तरह से काम करता है हृदयार्णव। मैंने आप लोगों को सब बताऊंगा और अच्छे से हार्ट डिजीजेस पे लेक्चर लूंगा तो मैं सबका एनालिसिस करके आप लोगों को बताऊंगा। डॉक्टर मोनिका जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रूपाली जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रंजीत गुप्ता जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर दीप्ति जी बोल रहे हैं कि पित्तज हृदय रोग में प्रभाकर वटी के साथ कौन सा घृतपान दे कोरोनरी आर्टरी के रुक्षता कम करने के लिए? तो आप रस पाचक का घृत सिद्ध करके दीजिए, रक्त पाचक का घृत सिद्ध करके दीजिए, बहुत अच्छा काम करता है। अर्जुन घृत दीजिए, कोरोनरी आर्टरीज की रुक्षता कम करना है। महातिक्त घृत भी अच्छा काम करता है, गुगुल तिक्त घृतम भी अच्छा करता है, सुकुमार घृतम भी अच्छा काम करता है, दाढ़ी मादि घृत, कटुकादि घृत, ये सब दाढ़ी मादि घृत तो बताए पांडुरोग कामला में, दाढ़ी मादि घृत दे दीजिए, बहुत अच्छा कोरोनरी आर्टरी की रुक्षता को कम करता है। आर्टेरियोस्क्लेरोसिस होगा, प्लेक फॉर्मेशन, कैल्सिफिकेशन, ये सबको ना बहुत अच्छे से घृत का सेवन, वो भी आप या तो दाढ़ी मादि घृत दीजिए या तिक्त घृत दीजिए, महातिक्त घृत बहुत अच्छा काम करता है। डॉक्टर अतीक रहमान जी बोल रहे हैं कि सर आपने अल्सरेटिव कोलाइटिस की वीडियो बनाने को कहा था बट नहीं बनाई, प्लीज मेक। अभी चार लेक्चर लेता हूँ, थोड़ा टाइम आने दीजिए, समय पे सब कुछ मिल जाएगा। डॉक्टर श्रुति निगम जी बोल रही हैं कि सुप्रभ लेक्चर सर, आप हर मेडिसिन ऐसे पढ़ाते हैं कि हर रोज वो मेडिसिन फेवरेट बन जाती है। आपने श्रुति जी, आप अभी बहुत यंग है, स्मार्ट है, ब्यूटीफुल है, क्यूट है और बहुत इंटेलिजेंट भी हैं। आप आज से दो दो गोली प्रभाकर वटी खाना शुरू करिए, सस्ता दवाई आता है, अगर आपको नहीं लेना मैं आपको भेज देता हूँ, आप इसको खाइए तो आप ना दस साल बाद भी अगर हम लोग डॉक्टर श्रुति निगम को देखेंगे ऐसे ही सुंदर दिखेंगी, अगर हम 20 साल बाद भी देखेंगे तो ऐसे ही सुंदर दिखेंगी, ऐसे ही इंटेलिजेंट रहेंगी और आप में थोड़ा भी चेंजेस नहीं आएंगे, इतना फ्रेश लगेंगी, इतना युवा अवस्था में रहेंगी। इसलिए आप प्रभाकर वटी का सेवन करिए। अगर आपके पास नहीं है तो मैं भेज दूंगा आपको गिफ्ट, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप जैसे जो इतने अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं आयुर्वेद के, आप लोग हीरा हैं, जेम्स हैं आप लोग। तो आप लोग स्वस्थ रहेंगे तो लोग बोलेंगे अच्छा ये श्रुति मैडम कितनी यंग दिखती हैं, क्या खाती हैं कि इतनी अच्छी हैं। तो उसका राज तो सीक्रेट प्रभाकर वटी है। इस तरह से आप यंग दिखनी चाहिए, स्मार्ट दिखनी चाहिए, और कितना भी आपका एज हो जाए ऐसे ही एकदम अच्छी दिखनी चाहिए। इसलिए आप प्रभाकर वटी का प्रयोग करिए। डॉक्टर शंकर, मैं आपके लिए अच्छा सोच के बता रहा हूँ। डॉक्टर शंकर जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर उषा जी नमस्ते प्रणाम आपको। निक पाटिल जी बोल रहे हैं कि स्वर्ण माक्षिक कुक्कुटांग त्वाक भस्म पर वीडियो बना सकते हैं क्या? हंड्रेड परसेंट मैं बनाऊंगा, मैं बनाऊंगा। डॉक्टर अदिति जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर कीर्ति जी बोल रहे हैं कि मानसिक रोग में भी दे सकते हैं, जहां पर साधक पित्त की दृष्टि है, हृदय बहुत कमजोर है, एंग्जाइटी बहुत ज्यादा हो रहा है, डिप्रेशन बहुत ज्यादा आ रहा है, तो वहां पर मानसिक रोग में, अब इसमें अभ्रक भस्म है वो मन पे काम करता है, स्वर्ण माक्षिक मन पे काम करता है, शिलाजीत भी मन पे काम करता है। शरीर जब मजबूत रहता है ना तो मन भी अच्छा रहता है। अगर आप कोई व्याधि से ग्रसित हैं, आपका शरीर बहुत कमजोर है, माइंड भी बहुत डिप्रेशन में रहता है, बहुत गुस्सा आता है, चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, इरिटेबिलिटी जो बढ़ते हैं, वायलेंट बिहेवियर, इरिटेबिलिटी, छोटे छोटे बात पे गुस्सा आना, ये सब रस धातु रक्त धातु के क्षय होने पे होता है। शब्दा सहिष्णुता होता है, रस क्षय में शब्दा सहिष्णुता, कोई भी आवाज सहन नहीं होती है, रस धातु का क्षय होता है। तो इसीलिए इसका प्रयोग करेंगे ना बहुत अच्छा फायदा होता है, शारीरिक रूप से भी होता है, मानसिक रूप से भी होता है। डॉक्टर उषा जी बोल रही हैं कि इनको श्रुति जी को बोल रहे हैं absolutely right Shruti ji, thank you. Reena ji नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सत्यवान जी बोल रहे हैं हृदय रोग में कौन सा औषधि सही रहेगा, जैसे याकुती, स्वर्ण वसंत, बृहद्वात चिंतामणि, ज्वार मोरा पिष्टी, नागार्जुन रस, प्रभाकर वटी, अकीक पिष्टी, श्रृंग भस्म, इसको किसके साथ किस उपद्रव। मैं ना हृदय रोग पे एक लेक्चर लूंगा, पहले भी मैंने लिया था पिछले साल अक्टूबर में, मैं और लूंगा तो मैं आपको बताऊंगा। अभी हम ये प्रभाकर वटी पे ध्यान देते हैं। अजय मौर्य जी नमस्ते प्रणाम आपको। गगन जी ये बोल रहे हैं राइट मैम, श्रुति जी को बोल रहे हैं राइट। सुजाता जी बोल रहे हैं कि thank you sir for this wonderful explanation about Prabhakar Vati. अभी तक मैं इसे सिर्फ हृदय संभावित विकारों में यूज करती थी, पर आज से और विकारों में भी यूज कर पाऊंगी। आपका कोटि कोटि प्रणाम। आपको भी कोटि कोटि प्रणाम। सत्यवान जी बोल रहे हैं कि आप मुझे व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़िए। आप सत्यवान जी मुझे व्हाट्सएप करिए, मैं आपको एक गूगल लिंक दूंगा, उसको फॉर्म भरिए और आप जुड़ जाइए। डॉक्टर आकांक्षा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सत्यवान जी बोल रहे हैं कि शीघ्र पतन में भी आंशिक रूप से लाभदायक होगा, हंड्रेड परसेंट काम होगा। शीघ्र पतन हो रहे तो माइंड का उसमें डिप्रेशन रहता है, एंग्जाइटी रहता है, माइंड स्टेबल नहीं रहता, तो यह आंशिक रूप से क्या बहुत अच्छे शिलाजित है, वृक्ष है, स्वर्ण माक्षिक वृक्ष है, आंशिक रूप से क्या हंड्रेड परसेंट फायदा करता है। अर्जुन है वो कषाय रसात्मक है, तो यह शीघ्र पतन में भी फायदा होता है, ग्रंथों में उल्लेख नहीं है लेकिन प्रैक्टिस में हम लोग देते हैं तो बहुत अच्छा फायदा होता है।
एक दिन धन्वंतर तेल, एक दिन दशमूल काढ़ा, इस तरह से बस्ती दीजिए, या फिर क्षीर बला तेल, बला अश्वगंधा तेल, सहज तेल, इन सब का करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। राजेंद्र जी बोल रहे हैं कि mind opening lecture, thank you. Doctor Vandana Pathak ji बोल रही हैं कि to increase placental circulation pregnancy in many conditions, also very informative Vaidya ji as always. Ji placental circulation में भी इसका फायदा होता है। बच्चे गर्भावस्था में अभी जो आ रहे हैं, माता का खाना पीना अच्छा नहीं है, रात्रि जागरण है, लैपटॉप पे काम है, मोबाइल पे काम है, स्ट्रेसफुल काम है, प्लासेंटल सर्कुलेशन विकृत हो रहा है, बच्चे कमजोर पैदा हो रहे हैं, बच्चों में बच्चे जन्म लेते हैं और चश्मा लग जाता है, हार्ट की डिजीज हो रही है, टाइप वन डायबिटीज हो रहा है, बहुत सारे कमजोर बच्चे पैदा हो रहे हैं। माता को अगर गर्भावस्था में दे दिया जाए बहुत अच्छा फायदा होगा, बच्चों के लिए भी अच्छा होगा। बच्चों, बच्चे के लिए भी अगर हृदय का प्रॉब्लम है, हार्ट डिजीज छोटे पेडिट्रिश बच्चों को है प्रॉब्लम, तो उनको भी देने से फायदा होता है। आप लोग दीजिए। विनीता जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर दीपा जी नमस्ते प्रणाम आपको। आप लोग ना श्रेष्ठ चिकित्सक हैं, आप लोग माने या ना माने, मैं तो आप लोगों को मानता हूँ। डॉक्टर ज्योति जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर चिराग त्यागी जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर राजकुमार जी बोल रहे हैं कि right and left bundle branch block में भी दे सकते हैं, हंड्रेड परसेंट क्यों नहीं दे सकते हैं, लेकिन इसका इफेक्ट ऐसा नहीं है कि दिया और तुरंत जादू हो गया। इसको तीन महीना चार महीना बॉडी को धीरे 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 संप्राप्ति भंग करना है। धीरे धीरे आप देंगे ना तो आप एनालिसिस करिए, पेशेंट जल्दी जल्दी रिकवर करता है, हार्ट ठीक हो जाता है पूरी तरह से। अजय मौर्य जी बोल रहे हैं कि सर प्रभाकर वटी बहुत अच्छी कार्य करता है, मैंने यूज किया है, एनर्जी प्रदान करता है। सही बात है, आप, मैं यही तो बता रहा हूँ, एनर्जी सच में होते हैं। आप ना अपने माता पिता को दीजिए, दादा दादी को दीजिए, नाना नासी, नाना नानी को दीजिए, मौसी मौसा, मामा मामी, जो भी आपके अपने प्रिय लोग हैं उन सबको आप दीजिए। फ्रेंड के माता पिता, दादा दादी को भी दीजिए, वो लोग खुद बोलेंगे हमें ये क्या टॉनिक दे दिया, हार्ट का टॉनिक है, किडनी का टॉनिक है, क्या ताकत आ गई है। और इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं होता क्योंकि रसकल्प नहीं है, इस लॉन्ग टर्म में भी यूज करते हैं, रुक्षता करने वाला कोई भी द्रव्य नहीं है, बहुत अच्छा फायदा करता है। डॉक्टर रोमा जी बोल रही हैं कि नागबला मूल त्वक हृदय रोग की किस अवस्था में दे, जिसमें कंजेस्टिव हार्ट डिजीज रहता है, हार्ट का पंपिंग अच्छा नहीं हो रहा है, तो नागबला जो है वो बल प्रदान करता है, रसायन है और उदान वायु को अच्छा करता है, हृदय को बल देता है। तो नागबुल, नागबला मूल जो है वह हृदय रोग में काम करता है। प्रभाकर वटी जैसा ही है वो, लेकिन ये दवाई अलग है, वो दवाई अलग है। इसका प्रयोग आप लोग हृदय जब कमजोर है, चलने में तकलीफ हो रही है, पंपिंग एक्शन अच्छा नहीं हो रहा है, तब इसका प्रयोग करिए। डॉक्टर भारती जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर मेघराज जी बोल रहे हैं कि वेरिकोसिटी में दे सकते हैं, मैंने बताया कि वेरिकोसिटी में दे सकते हैं। श्री वरुण शाह जी नमस्ते प्रणाम आपको। वेरिकोज वेंस में दे सकते हैं, आप इसका प्रयोग करिए, आपके वेरिकोज वेंस के पेशेंट हैं उनका वेरिकोज वेंस अच्छा हो जाएगा। अजयंत कुमार जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर अनुप्रीता जी नमस्ते प्रणाम आपको। वैद्य मीनाक्षी जी नमस्ते प्रणाम आपको।
मैंने पहली बार देखा कि कोई वैद्य मीनाक्षी ऐसे नाम लिख रहा है। ज्यादातर लोग डॉक्टर मीनाक्षी ऐसे लिखते हैं। वैद्य बोलने में शर्म आती है लोगों को, पता नहीं क्यों। तो आप लोग ना वैद्य बन के रहिए, आप लोग का अपना एक अस्तित्व रहना चाहिए कि आयुर्वेद के बढ़िया डॉक्टर हैं तो इनका ट्रीटमेंट बढ़िया है। और आप लोग को जानकारी भी तो इतनी अच्छी अच्छी दी जा रही है, जानकारी करके प्रैक्टिस में इसका इम्प्लीमेंटेशन करिए, इम्प्लीमेंटेशन करिए। और क्या है ना, कल स्वर्ण प्राशन होगा, सात बजे आयुष दर्पण पे होगा। जो लोग स्वर्ण प्राशन लाइव बनाना चाहते हैं, इससे आपका फ्री में एडवर्टाइज भी होगा और आपको सीखने को भी मिलेगा। तो आप सभी लोग मुझे कॉन्टेक्ट करिए, मैं आप लोगों का बैनर बनवा देता हूँ और आप लोग स्वर्ण प्राशन बनाइए, साथ में हम लोग डिस्कस करेंगे। और खुद का बनाया हुआ दवाई आप बच्चों को दीजिए, अपने बच्चों को दीजिए, पड़ोसी के बच्चों को दीजिए, मोहल्ले के बच्चों को दीजिए, सोसाइटी के बच्चों को दीजिए, अपने राज्य के बच्चों को गिफ्ट दीजिए। और पैसा लेना है तो पैसा भी ले सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। तो फिर ना आप लोग ऐसा खुद बनाइए दवाई, आप लोग का हाथ का, आप लोग कितनी पवित्र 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 स्त्री वैद्य हैं। आप अगर आप लोग अपने हाथ से जैसे खाना बनाती हैं वैसे मेडिसिन बनाएंगी तो वो मेडिसिन कितना अच्छा हो जाएगा, आप लोग का खुद का बनाया हुआ। इसलिए स्वर्ण प्राशन कल सात बजे बनाया जाएगा आयुष दर्पण पे। सभी लोग जो जो लोग बनाना चाहते हैं आप लोग आइए, हम लोग साथ में मिलकर बनाएंगे। डॉक्टर अंजना जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रदीप जी बहुत बढ़िया चीज बोल रहे हैं, सर मेरी मदर को कार्डियोमेगाली, अम्बिलिकल हर्निया दोनों है, दोनों इसमें क्या क्या दे सकते हैं? पहले आप प्रभाकर वटी शुरू करिए और आपका केस जो है मुझे व्हाट्सएप करिए, मैं आपको और अच्छे से बता दूंगा। डॉक्टर अजय मौर्य जी बोल रहे हैं कि आप आयुर्वेद के रूप में अवतरण हुए कलयुग में, आपका धन्यवाद। आप भी तो बहुत दिव्य आत्मा है, आप भी पवित्र आत्मा है, केवल मेरे को मत बोलिए, आप भी चिकित्सक हैं, आप भी श्रेष्ठ चिकित्सक हैं, केवल मैं नहीं हूँ, हम सब हैं। हम लोग अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छा काम करने वाले ही लोग मिले हैं, हम बुरे काम करने वाले नहीं हैं हम। हाँ, ये शिवानी जी बहुत बोल रही हैं कि सर मैंने अपनी बूढ़ी नानी को दी है, उनको घबराहट की कंप्लेंट दूर हो गई। वाह, आपने क्या बात कहा, आप आपकी नानी बूढ़ी नहीं रह गई है, अब वो जवान हो गई है। आप उनको बोलिए कि आप बूढ़ापन, बुढ़ापा सब गया आपका। खेमराज पटेल जी बोल रहे हैं कि सर मेरे पापा को एमआई हुआ था, उनको देने से लाभ होगा, हंड्रेड परसेंट लाभ होगा। वैद्य मीनाक्षी जी बोल रहे हैं आपका नंबर, तो मैं अपना नंबर देता हूँ, आप लोग आइए, हम लोग ना साथ में मिलके बढ़ते हैं, क्यों ना हम साथ में मिलके बढ़ें। आप लोगों को जो भी डिफिकल्टी आती है प्रैक्टिस में, कोई ग्रंथ का समझने में, कोई पेशेंट समझने में, क्यों ना साथ मिलके हम लोग आगे बढ़ें। मैं, मेरे को जितना आता है मैं आप लोगों को सहायता करूंगा, तो आप लोग का डाउट भी दूर होगा, मैं आपको सपोर्ट भी करूंगा। सपोर्ट करने वाला आयुर्वेद में कोई नहीं होता, कोई एक दूसरे से ऐसा मतलब नहीं रखता, सबको अपना पैसा बनाना। लेकिन मुझे ऐसे शिक्षा मिली है, ऐसे संस्कार मिले हैं कि सबको आगे बढ़ाना है। आप सब लोग ना मेरे ही परिवार ही हैं, हम सबकी आत्माएं जो है दिव्य आत्माएं हैं, परमात्मा के अंश हैं हम सब लोग। हमें सबको साथ में बढ़ाना है। और जब हम लोग अच्छे हो जाएंगे, हम लोग के पास ज्ञान होगा, हम लोग अच्छा चिकित्सा करेंगे, तो समाज को हम अच्छा दे सकते हैं। आयुर्वेद के रूप में हम कुछ अच्छा काम करके जाएं।
जन्म और मृत्यु तो सबका होता है, लेकिन हमें अपने कर्म अच्छे करना है, तो हम सब साथ में करेंगे तो बहुत अच्छा फायदा होगा। तो मैं अपना लेक्चर अभी बंद करता हूँ। आप लोगों से इंटरेक्ट करके बहुत अच्छा लगा। साढ़े आठ बजे इंटरेक्टिव सेशन में आप सभी लोग आइए, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हुई है जिनको ज्वाइन होना है, वहाँ पे मैं नोट्स और पीडीएफ देता हूँ बीच बीच में, जिससे आपको फायदा होगा। केस डिस्कशन करना भी इजी जाता है। आप सभी लोग का स्वागत है। और दूसरा, आप लोग ना प्रभाकर वटी या कोई भी मेडिसिन से रिलेटेड कोई तकलीफ आपको समझ नहीं आ रहा है कि कैसे देना है, मैं प्रैक्टिशनर हूँ, मैं आप लोग को अच्छे से गाइड कर पाऊंगा। प्रणाम सभी को, नमस्ते।